हेलो स्टूडेंट्स, नमस्कार। Myself G S Chauhan, team botany CLC Sikar. हम लोग स्टडी करेंगे Bio-Chem का जो 19 नंबर का ये जो पेपर आपसे हुआ है आज। No doubt application of botany अपने आप में एक अच्छा टॉपिक है, अच्छे खासे क्वेश्चन इसमें आपको मिलते हैं। लेकिन बॉटनी के अंदर इसमें प्लांट ब्रीडिंग और माइक्रोब्स इन ह्यूमन वेलफेयर, इन दो टॉपिक से ही आपको क्वेश्चंस फ्रेम किए जाते हैं। तो ऑब्वियसली उतना एलेबोरेटेड सिलेबस नहीं है, उसके बावजूद भी आपको यहाँ पर 100 क्वेश्चंस का एक पेपर फ्रेम किया गया है, तो आपने इसे एंजॉय किया होगा नो डाउट। काफ़ी चीज़ें इसमें जो एग्ज़ाम बेस्ड हैं उन्हें फ्रेम की गई हैं। नो डाउट आपने इसमें अच्छा स्कोर भी किया होगा। तो चलिए हम लोग डिस्कस करते हैं इसके क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को। इसमें क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, following vitamin increase by lactic acid. Obviously lactic acid जो बैक्टीरिया हैं वो प्रेजेंस होते हैं मिल्क के अंदर, जो उसे कर्ड में कन्वर्ट करते हैं। कहा जाता है कि मिल्क की जो कैसीन प्रोटीन होती है उसे लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया कोगुलेट करते हैं और उसे दही में यानी कि कर्ड में मॉडिफाई कर देते हैं। तो इसमें होता क्या है एक्चुअली, ये जो बैक्टीरिया हैं ये उसे कर्ड में कन्वर्ट करते हैं। ये काफ़ी बेनिफिशियल भी हैं, इनसे विटामिन बी ट्वेल्व का कंसंट्रेशन इंक्रीज होता है, आ, इसमें न्यूट्रिशनल वैल्यू इंक्रीज होती हैं। और एनसीईआरटी में लिखा है कि they check out growth of harmful pathogens in stomach. जब हम इन्हें एज ए फूड इनटेक करते हैं तो उससे यहाँ पर जो हार्मफुल पैथोजेंस हैं वो भी स्टमक में डिस्ट्रॉय कर दिए जाते हैं। तो ये एक अच्छा हमारे लिए फूड मटेरियल है। तो इसमें कहा गया है कि following vitamin increase by lactic acid bacteria, ठीक है, दही में लैक्टिक एसिड जीवाणु के द्वारा निम्न विटामिन की बढ़ोतरी की जाती है। तो उसमें आपके लिए विटामिन बी ट्वेल्व लिखा गया है, इसलिए करेक्ट आंसर तो फर्स्ट ही मिल जाता है। विटामिन ए का कंसेप्ट नहीं है, ऑल विटामिन पॉसिबल है नहीं। विटामिन डी का जो कनेक्शन है वो कहीं ना कहीं सनलाइट से है, तो ये हमारे लिए आंसर नहीं बन सकता। फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर बनता है। ओके, नेक्स्ट चलते हैं।
Toddy is a toddy a traditional drink of some part of, इसमें फिल इन the blank है, is made of, made by fermenting sap of palm plant. Actually palm plant बोले जाते हैं इन्हें, हम पाम पौधे कहते हैं। पाम पौधे साउथ इंडिया में मेनली प्रेजेंस होते हैं। ये अनब्रांच्ड कहीं नहीं, इस तरीके से होते हैं, ये इस तरीके के प्लांट पाम प्लांट कहलाते हैं जो साइकस की तरह दिखते हैं। यहाँ से रस को कलेक्ट किया जाता है इन मटके के अंदर एक ट्यूब के जरिए, और इस रस में देखो बात है सैप, एक शब्द याद रखना सैप। सैप जब भी टर्म आएगा उसका मतलब होगा कि इसमें वाटर के साथ साथ में दूसरे कंटेंट भी मौजूद होंगे, मिनरल्स होंगे, इसमें ग्लूकोज की भी प्रेजेंस होगी। ग्लूकोज की प्रेजेंस होने की वजह से साउथ इंडिया के कुछ रीजन में कहा जाता है कि इससे, इससे ट्रेडिशनल ड्रिंक बनाते हैं जो स्लाइटली अल्कोहलिक होता है। क्यों? क्योंकि सैप के अंदर यहाँ पर ग्लूकोज या सुक्रोज का कंटेंट प्रेजेंस होता है जो फर्मेंटेशन के बाद में आपके लिए अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाता है। तो एनसीईआरटी में लिखा है, आ, ये ईस्टर्न इंडिया नहीं है एनसीईआरटी में, नॉर्थ इंडिया लिखा हुआ है, some part of North India, no no North India नहीं, साउथ इंडिया लिखा है, दक्षिणी भारत में। आ, तो इसका अपने लिए करेक्ट आंसर क्या बनता है? थर्ड बन जाता है। दक्षिणी भारत में, दक्षिणी भारत के कुछ इलाकों में जैसे केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु है, वहाँ कहा जाता है कि ये अच्छा खासा ट्रेडिशनल ड्रिंक है और लोग इसे इंजॉय करते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, आ, अगला क्वेश्चन है following beverage produce by with और विदाउट, याद रहे विथ और विदाउट डिस्टिलेशन प्रोसेस। आसवन की विधि जो होती है ना, उससे आसवन द्वारा या तो डिस्टिलेशन से या आ, तथा आ, बिना डिस्टिलेशन के रेस्पेक्टिवली, ऐसा कौन सा प्रोडक्ट आपको नजर आ रहा है जिसमें डिस्टिलेशन हो और एक ऐसा प्रोडक्ट भी आपको पेयर में देखना है जिसमें डिस्टिलेशन ना हो। तो यहाँ पर डिस्टिलेशन से बनता है रम। रम के अंदर अल्कोहल का परसेंटेज लगभग forty forty to fifty percent होता है। बियर में उतना नहीं होता, बियर में लगभग आठ परसेंट है, जो कि क्योंकि एनसीईआरटी कहती है कि एक नेचुरल फॉर्म में फर्मेंटेशन से थर्टीन परसेंट तक अल्कोहल मैक्सिमम प्रोड्यूस किया जा सकता है, क्योंकि थर्टीन परसेंट से अधिक जो अल्कोहल के कंसंट्रेशन होता है न्यूट्रिशन मीडियम के अंदर, वो ईस्ट के लिए ही हार्मफुल हो जाता है। तो यहाँ पर देखें विथ डिस्टिलेशन तो रम बन जाएगा, विदाउट डिस्टिलेशन बियर बन जाएगा। यहाँ रम और विस्की दोनों में ही आपको डिस्टिलेशन की जरूरत पड़ेगी। यहाँ बियर, वाइन और बियर में विदाउट डिस्टिलेशन से आप दोनों ही प्रोडक्ट बना लोगे, लेकिन यहाँ ब्रांडी में आपको डिस्टिलेशन चाहिए, रम में भी डिस्टिलेशन चाहिए, तो आपका ये नहीं होगा। तो आपको एक ऐसा ऑप्शन चाहिए जिसमें एक जो इसका ऑब्जेक्ट है या सब्सटेंस है जिसमें डिस्टिलेशन हो और उसी पेयर के अंदर एक ऐसा भी होना चाहिए जिसमें डिस्टिलेशन के बिना भी उसे प्रोड्यूस किया जा सके। तो अपने लिए करेक्ट आंसर फर्स्ट बनता है, ठीक है, रम तथा beer. Okay, very good. Next चलते हैं। Following disease treated by use of antibiotics. देखो एक बात याद रखना, प्रतिजैविक का जो अफेक्ट होता है वो लिविंग्स पर होता है। यहाँ जो कंसेप्ट आपको देने की कोशिश की गई है, antibiotic are not effective on virus. Virus जो कि लिविंग भी नहीं है और टोटली वो नॉन लिविंग भी नहीं है, कनेक्टिंग ऑब्जेक्ट माने जाते हैं। वायरस पर एंटीबायोटिक का अफेक्ट नहीं होता है। मैं यहाँ पर आप लोगों को एक, एक कंसेप्चुअल यहाँ पर डिस्कशन कर दूं कि एक्चुअली एंटीबायोटिक के चार ग्रुप होते हैं जो अलग-अलग तरीके से अफेक्ट करते हैं। कुछ एंटीबायोटिक सेल वॉल अफेक्ट करते हैं, कुछ एंटीबायोटिक मेम्ब्रेन को अफेक्ट करते हैं, कुछ एंटीबायोटिक पैथोजेंस की प्रोटीन फॉर्मेशन यानी कि ट्रांसलेशन को अफेक्ट करते हैं, कुछ उनकी मेटाबॉलिज्म के अदर पार्ट्स को अफेक्ट करते हैं। लेकिन वायरस के अंदर इन चारों में से ही कुछ भी नहीं होता है, इसलिए एंटीबायोटिक इन पर अफेक्टिव नहीं है। तो देखते हैं क्या है। प्लेग, प्लेग एक बैक्टीरियल डिसीज है जो पास्चुरेला पेस्टिस या यार्सिना पेस्टिस से होता है। लेप्रोसी एक माइकोबैक्टीरियम लेप्री, यानी कि दोनों ही ये बैक्टीरियल डिसीज हैं। They are treated by use of antibiotics. तो फिर कौन नहीं, तो टीएमबी एक तंबाकू का पौधा है, इस पर एक वायरल इन्फेक्शन होता है। फर्स्ट सेकंड आपके प्रतिजैविक के जरिए उपचारित किए जा सकते हैं, तो प्लेग भी हो जाएगी और आपकी टीएमबी कभी भी आपके एंटीबायोटिक से ट्रीटेड नहीं होगी। हाँ, यहाँ पर अपने लिए जो करेक्ट आंसर बन जाएगा वो फोर्थ बनेगा। क्यों? क्योंकि प्लेग को भी आप क्योर कर सकते हो और कुष्ठ रोग को भी इससे क्योर किया जा सकता है। क्लियर? नेक्स्ट चलते हैं। Following substance use as a blood cholesterol lowering agent. बढ़िया है, एनसीईआरटी में लिखा है कि ऐसा कौन सा सब्सटेंस है जो हमारे ब्लड में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को कम करता है। तो कहा जाता है कि स्टैटिन एक सब्सटेंस है जो उस एंजाइम के साथ में कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन करता है जो कोलेस्ट्रॉल फॉर्मेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो फर्स्ट ही है, स्टैटिन ही है जो ब्लड लोअरिंग एजेंट के फॉर्म में मानी जाती है। आजकल तो टैबलेट भी मार्केट में अवेलेबल है जिसमें स्टैटिन की मौजूदगी होती है, है ना। साइक्लोस्पोरिन बिल्कुल नहीं होगा, ब्यूटेरिक एसिड नहीं होगा, स्ट्रेप्टोकाइनेज नहीं होगा। हमारे लिए फर्स्ट करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। BOD include as a water pollution indicator, सही है, बीओडी जल प्रदूषण सूचक के रूप में सम्मिलित होता है। निम्न में से किसका बीओडी सर्वाधिक प्रदर्शित होगा? देखो हमारा जो प्राइमरी स्लज है, प्राइमरी स्लज का मतलब है प्राथमिक आपंक, जो सबसे पहले शहरों से आता है उसका बीओडी सबसे ज्यादा होता है, क्योंकि जहां पर सीवेज डिस्चार्ज किया जाता है वहां पर बीओडी सबसे ज्यादा होता है। याद करो आपने वाटर पॉल्यूशन में एक ग्राफ देखा होगा, डिजॉल्व O2 और बीओडी का, तो वहाँ पर आपने देखा था कि जहाँ सीवेज एंटर हुआ वहाँ पर बीओडी एकदम से इंक्रीज हो जाता है और डिजॉल्व O2 एकदम से रिड्यूस हो जाता है, मतलब कम हो जाती है। तो वही मेरा मानना है कि प्राइमरी जो स्लज है उसका बीओडी सबसे ज़्यादा होगा, एक्टिवेटेड स्लज का बीओडी कम होगा क्योंकि यहाँ पर वो डाइजेशन हो चुका होता है, और सेकेंडरी इफ्लुएंट, सेकेंडरी इफ्लुएंट का बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि यहाँ पर इसे सेकेंडरी इफ्लुएंट कहा ही तब जाता है जब इसका बीओडी डिक्रीज हो जाता है, तभी हम इसे आगे जाकर जो एनारोबिक डाइजेस्टर्स हैं टैंक उनके अंदर ले जाया जाता है। तो करेक्ट प्योर वाटर का तो बीओडी कंसेप्ट है ही नहीं यहाँ पर, तो ये तो किसी भी हाल में आंसर बनेगा नहीं आपके लिए। फर्स्ट करेक्ट आंसर बनता है सक्रिय अपंक, द्वितीय बाह्यस्राव, शुद्ध जल। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं। लेडी बर्ड बढ़िया है, may identify by the following coloured marking. Lady bird को निम्न रंग के चिन्हों के द्वारा पहचाना जा सकता है। चिन्ह बिल्कुल एनसीईआरटी ने लिखा है red and black marking, red black marking है ना, तो रेड ब्लैक मार्किंग, वाइट हो नहीं सकता है ना, ब्लैक है लेकिन ब्लू नहीं हो सकता, ब्लू नहीं हो सकता, तो हमारे लिए करेक्ट आंसर सेकंड बनता है, लाल काले चिन्ह। ठीक है, बाकी इसमें कोई भी आंसर दूसरा नहीं बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, बढ़िया है साइनोबैक्टीरिया। देखो इसको याद रखना है, एनसीईआरटी में ये एससीपी वाले हिस्से में लिखा हुआ है। ब्लू ग्रीन एल्गी का जो मेंबर है वो आपका स्पाइरुलिना है, ध्यान से देखना वहाँ लाइन में लिखा हुआ है। तो cyanobacteria like Nostoc and Anabaena can perform N two fixation कर सकते हैं। Mycorrhiza include as a bio fertiliser, बिल्कुल सही है, माइकोराइजा को बायो फर्टिलाइजर के फॉर्म में यूज करते हैं क्योंकि ये भी सॉइल की फर्टिलिटी को इम्प्रूव करता है। माइकोराइजा खासतौर से फास्फोरस के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है, प्लांट को प्रोवाइड करता है। Use of microbes human welfare, वहाँ पर हमें माइक्रो ये यूज एज फर्टिलाइजर में लिखा भी है, तो वहाँ तीन ही चीज़ें पढ़ाई गई हैं आपको, एक बीजीए के रेस्पेक्ट में पढ़ाया गया है, एक आपको बैक्टीरिया के रेस्पेक्ट में पढ़ाया गया है और एक माइकोराइजा के रेस्पेक्ट में बायो फर्टिलाइजर्स को पढ़ाया गया है। तो मेरा ऐसा मानना है यहाँ पर अपने लिए फर्स्ट दोनों ही करेक्ट आंसर ये अपने स्टेटमेंट है, तो इसलिए हमारे लिए करेक्ट बढ़िया सा आंसर फर्स्ट बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट बढ़िया, select right option for given figure, दिए गए चित्र के लिए सही कथन का चयन करना है। तो ये जो डायग्राम है ये अपने use of microbes in human welfare का जो फ्रंट पेज है उसी पर दिया है। ये बैक्टीरियोफाज है, ओबियसली हेड है, कॉलर है, टेल है, ये सारे टर्म आपको याद रखने होंगे। पिंस, इस टर्म पर ध्यान देना, फ्रॉन्स ये शब्द भी याद रखना, टेल फाइबर हम लोग कहते हैं, ये टर्म बिल्कुल आप लोगों के ध्यान में नहीं आते हैं तो इनको फोकस करना, ये आपको लेबलिंग करा के कोई पूछ सकता है। तो स्ट्रक्चर ऑफ बैक्टीरियोफाज है ना, बिल्कुल सिंपल सा बढ़िया सा क्वेश्चन है।
फंजाई का है नहीं, बैक्टीरिया है नहीं, ये बेसिलस हो नहीं सकता। हमारे लिए करेक्ट आंसर आपके लिए फर्स्ट बनता है, जीवाणुभोजी का ये करेक्ट डायग्राम है। Main function of lactic acid bacteria is क्या? कॉजेज डिसीज इन ह्यूमन, नहीं ह्यूमन डिसीज नहीं करते हैं, छाछ या दही खाते हैं तो कोई बीमारी होती नहीं है। कन्वर्ट मिल्क इनटू कर्ड, बिल्कुल सही है, केसिन प्रोटीन को कन्वर्ट किया जाता है। प्रोड्यूस एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक का प्रोडक्शन इनमें नहीं होता। आपके फर्स्ट सेकंड क्या हो सकते हैं, नहीं हो सकते, तो हमारे लिए करेक्ट आंसर सेकंड ही बनता है। लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया का मेन फंक्शन मिल्क को कर्ड में कन्वर्ट ही होना है, ये आता है। Fermentation process during the food preparation perform by following. Fermentation कौन करता है? फूड फॉर्मेशन। देखो आपका लिखा है वहां पर जो इडली डोसा होता है उसमें फर्मेंटेशन बैक्टीरिया के जरिए होता है और कई जगह फर्मेंटेशन ईस्ट के जरिए होता है, है ना। तो कहने का मतलब है कि some bacteria and some fungi, इसका करेक्ट आंसर अपने लिए बनता है, इसमें बहुत ज़्यादा कोई डिस्कशन नहीं है। थर्ड करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट चलते हैं। Microbes use in ripening of Roquefort cheese, बढ़िया क्वेश्चन है। इसमें फंजाई होती है, खासतौर से पेनिसिलिन फंजाई। पेनिसिलिन की खास स्पीसीज है, वो इनके फ्लेवर, टेक्सचर एंड इसके एरोमा के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो स्पेसिफिक फंजाई हमारे लिए करेक्ट आंसर बन जाएगा, फर्स्ट इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं। Ethanol may prepare by fermentation in following substance, बढ़िया है, एनसीईआरटी में लिखा है फ्रूट जूस से भी आप फर्मेंटेशन करोगे, क्योंकि देखो जहां अल्कोहल और माल्टोज होगा वहां से आप फर्मेंटेशन बना सकते हो या फर्मेंटेशन के जरिए अल्कोहल प्रिपेयर कर सकते हो। तो आपके लिए माल्टेड सीरियल खासतौर से लिखा गया है एनसीईआरटी में। फैटी एसिड से आप नहीं बनाओगे, फर्स्ट एंड सेकंड बिल्कुल दोनों ही करेक्ट हो जाते हैं, तो फोर्थ करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। Antibiotic are effective on following, देखो बढ़िया है, antibiotic effective on bacterial disease जैसे प्लेग और अभी अपन ने लेप्रोसी की बात करी थी, ट्यूबरकुलोसिस भी इसमें इंक्लूड की जा सकती है। स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया पर भी अफेक्ट करता है, क्योंकि फ्लेमिंग एक्चुअली जो स्लाइड पर स्टडी कर रहा था वहाँ स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया ही था। एक और राज की बात है यहाँ पर कि actually staphylococcus bacteria are responsible for pus formation, ये पस निर्माण के लिए उत्तरदायी होते हैं। तो एक्चुअली अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो स्लाइड पर स्टडी कर रहा था वो पस थी, उसके अंदर स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया थे, वहीं पर पेनिसिलिन के कॉनिडिया जाते हैं और इस तरीके से वहाँ एक पर्टिकुलर सर्कल बनते हैं जहाँ बैक्टीरिया सर्वाइव नहीं कर पाता है। तब ये सडनली उन्होंने एक फर्स्ट एंटीबायोटिक की डिस्कवरी की थी। अच्छा स्टडी है। और दूसरा पॉसिबल क्वेश्चन भी है according to me, effective on following, तो बैक्टीरियल पर भी है, वायरस पर अफेक्टिव नहीं है, तो हमारे लिए first and second correct answer बनता है। फोर्थ हमारे लिए करेक्ट हो जाएगा, स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया जीवाणु जनित बीमारी, फोर्थ करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं।
में मीन्स ऑफ एंटीबायोटिक, बढ़िया है। एंटीबायोटिक, एंटी का मतलब अगेंस्ट, बायोटिक मतलब लिविंग, तो anti bio antibody against viral disease नहीं, इसे हम एंटीबायोटिक नहीं कहेंगे वायरल डिसीज के लिए। केमिकल अगेंस्ट लाइफ, ये एनसीईआरटी में लिखा है। लाइफ में भी कौन सा, देखो याद रखना कि बैक्टीरिया अफेक्टिव होता, आपके एंटीबायोटिक अफेक्टिव होते हैं पैथोजेंस पर, माइक्रोब्स पर, हार्मफुल एजेंट्स पर, ये होस्ट पर अफेक्टिव नहीं होते। वो एंटीबायोटिक सबसे अच्छा माना जाता है जो होस्ट को मिनिमम अफेक्ट करता है या जीरो परसेंट अफेक्ट करता है, लेकिन पैथोजन को इजीली डिस्ट्रॉय करता है। तो हमारे लिए रसायन जो जीवन रोगाणुओं पर के विपरीत होते हैं उसको अगेंस्ट कहा गया है। एंटीजन अगेंस्ट एंटीबॉडी नहीं, बैक्टीरिया अगेंस्ट होस्ट नहीं, तो हमारे लिए सेकंड करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। Select wrong statement for antibiotics. Antibiotics के लिए गलत चुनना है। एंटीबायोटिक आर केमिकल सब्सटेंस, ठीक है, सही है। First antibiotic prepare from bacteria, bacteria से नहीं बनाया गया है, ये फंजाई से बनाया गया है। कहाँ से बनाया गया है? फंजाई। याद रहे फंजाई थी वो पेनिसिलियम नोटेटम, लेकिन वो बैक्टीरिया पर स्टडी कर रहे थे, तो बैक्टीरिया से एंटीबायोटिक नहीं बना। याद रहे, यहाँ आप थोड़ा सा आ, कुछ इधर उधर सोच सकते हो बैक्टीरिया है तो आपको कुछ भी दिमाग इस टाइप से नहीं लगाना है। बैक्टीरिया था, बैक्टीरिया की स्टडी कर रहे थे, लेकिन वहाँ पेनिसिलिन की डिस्कवरी हुई है। फर्स्ट एंटीबायोटिक पेनिसिलिन के फॉर्म में होता, प्रिपेयर फ्रॉम, तो ये कभी नहीं होगा। प्रथम प्रतिजैविक जीवाणु से निर्मित हुआ, नहीं, ये फंगस से निर्मित हुआ। फ्लो फ्लेमिंग चेन फ्लोरे अवार्डेड, ये बिल्कुल है, नोबेल प्राइज भी गया 1945 में। Today we can not imagine a world without antibiotic. आज हम एंटीबायोटिक के बिना अपनी दुनिया को सोच भी नहीं सकते, क्योंकि एंटीबायोटिक हमें लगभग हर बीमारी में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ क्योर जरूर करते हैं। इवन वायरल इन्फेक्शन में भी हम एंटीबायोटिक का यूज करते हैं। Select mismatched pair, statin produce by yeast, बिल्कुल सही है। लैक्टिक एसिड लैक्टोबैसिलस से प्रोड्यूस होता है। सिट्रिक एसिड इससे होता है। एसिटिक एसिड एसिटोबैक्टर एसिटेज होता है, स्ट्रेप्टोकोकस से नहीं होता है, तो ये हमारे लिए मिसमैच हो गया। फोर हमारे लिए करेक्ट आंसर बन जाता है। एसिटिक एसिड स्ट्रेप्टोकोकस ये गलत हो रहा है, है ना, तो ये चीज है। नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following pair of enzyme are used in bottle brush juice industry? Bottle brush बोतल फल रस उद्योग में, क्योंकि एक्चुअली होता क्या है इसमें फ्रूट जूस जो बोतल के अंदर हम मार्केट से लेकर आते हैं वो ज़्यादा क्लियर नज़र आते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पैक्टिनेज एंड प्रोटीएज का यूज होता है।
पेक्टिनेज एक्चुअली क्या करता है, जो सेल टू सेल कनेक्टिविटी के लिए मिडिल लेमला रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो डिजॉल्व हो जाते हैं। इससे हर सेल जो जूस की होती है, फ्रूट की होती है, वो अलग अलग हो जाती है, इसलिए फाइन क्लियर हमें जूस नज़र आता है। इसीलिए हम इसमें एंजाइम का यूज देखते हैं और एंजाइम होगा पेक्टिनेज, लाइपेज नहीं है, प्रोटीएज एंड पेक्टिनेज होगा, एमाइलेज नहीं है, लाइपेज नहीं है, तो protease and pectinase correct answer बनता है। तो सेकंड हमारे लिए परफेक्ट आंसर बन रहा है। नेक्स्ट चलते हैं। Which is not a character of sacro saccharum of barberry. Barberry, saccharum barberi का करेक्टर नहीं है। ये शुगरकेन की एक स्पीसीज है जो नॉर्थ इंडिया में सर्वाइव करती है। इसकी एक और एनसीईआरटी ने स्पीसीज दे रखी है जिसका नाम है सैकरम ऑफिसिनेरम, जो साउथ इंडिया में ग्रो करती है। अब इसके साथ समस्या क्या है बारबेरी के साथ? बारबेरी का जो स्टेम है वो थिक, वो थिन है, पतला है, इस वजह से शुगर कंटेंट भी कम है, यील्ड भी कम है, है ना। जबकि ऑफिसिनेरम का जो स्टेम है वो थिक है, प्रोडक्शन भी ज़्यादा है, यील्ड भी ज़्यादा है, शुगर कंटेंट भी ज़्यादा है। तो ये जो करेक्टर है ये ऑफिसिनेरम का चला जा रहा है। तो ये इसका, ये पूछा जा रहा है कि इसका करेक्टर क्या नहीं है। तो thick stem actually saccharum officinarum का है, बारबेरी का नहीं, मोटा तना, ठीक है। कम उत्पादन हाँ होता है क्योंकि तना पतला है, उत्तरी भारत में उगता है, सही बात है, शर्करा कम है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन रॉन्ग करेक्टर नहीं है उसके रेस्पेक्ट में ये हमारे लिए करेक्ट आंसर बन रहा है, मतलब सेकंड is right. Next चलते हैं, फुल फॉर्म ऑफ बीओडी। देखो मेरा ऐसा मानना है कि ये क्वेश्चन आजकल का जो ट्रेंड है उसके अकॉर्डिंग बनाया जा सकता है, एक पॉसिबल क्वेश्चन है लेकिन ऑर्डिनरी है। बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, याद रहे केमिकल, बायोलॉजिकल नहीं, ये यहाँ पर आप ध्यान देना। एक्चुअली बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड NCERT ने लिखा है, तो सेकंड डेफिशिएंसी नहीं है, डिमांड होती है, सेकंड करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, Ganga action plan and Yamuna action plan, ये बढ़िया है मेरे हिसाब से पॉसिबल क्वेश्चन है। अपने जब बाह्य मल सेकंड ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो गंगा जी और यमुना जी को जो है साफ सुथरा बनाने के लिए कहा जाता है कि राजीव गांधी के टाइम पर एक गंगा एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान की शुरुआत की गई थी, जिसमें गंगा जी और यमुना को साफ सुथरा बनाए रखने के लिए काम किया जाता था, पैसे भी काफ़ी खर्च किए गए। तो इसको स्टार्ट करने वाला जो मिनिस्ट्री था, ministry of environment and forest, ये मिनिस्ट्री ने इसको स्टार्ट किया था। हेल्थ ने नहीं किया था, एजुकेशन ने नहीं किया था, तो इसका मतलब है आपका फोर्थ भी नहीं हो सकता। पर्यावरण एवं वन मंत्रालय ने इसको इनिशिएट किया था।
है ना। ये अच्छा क्वेश्चन है, पॉसिबल क्वेश्चन है, फर्स्ट इसका आंसर है। नेक्स्ट चलते हैं, depth of biogas plant concrete, बढ़िया है। बायोगैस का कंक्रीट का जो गहराई है वो 10 से 15 फुट है, ये एनसीईआरटी में लिखा है, तो 3 अपने लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, select wrong statement for baculovirus, ये अच्छा है, बैकुलोवायरस के लिए गलत, रॉन्ग को सिलेक्ट करना है, गलत को सिलेक्ट करना है। तो क्या बैकुलोवायरस का अफेक्ट इंसेक्ट एंड आर्थ्रोपोड, ठीक है। न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस में भी ये जीनस में आता है, बिल्कुल सही है। कैन प्रिपेयर निगेटिव अफेक्ट, देखो यहाँ एनसीईआरटी यहाँ ध्यान देखता, ये निगेटिव अफेक्ट अदर पर नहीं डालते क्योंकि ये नैरो स्पेक्ट्रम शो करते हैं। नैरो स्पेक्ट्रम का मतलब होता है सिलेक्टेड जो पेस्ट होते हैं उन्हीं पर अटैक करता है, उन्हीं को डिस्ट्रॉय करता है, सबको नहीं करता। इसीलिए तो कहा जाता है कि ये जो पेस्ट मैनेजमेंट है उसके लिए परफेक्ट ये बायो कंट्रोलर माना गया है। तो बर्ड्स, प्लांट और फिशेस पर कोई इफेक्ट नहीं करेगा, तो निगेटिव इम्पैक्ट नहीं है, इस वजह से यहाँ पर ये रॉन्ग चला जा रहा है और यही अपने लिए रॉन्ग पूछा है तो थर्ड करेक्ट आंसर बन जाता है। ये नैरो स्पेक्ट्रम शो करते हैं। नैरो स्पेक्ट्रम का मतलब होता है सिलेक्टेड जो पेस्ट हैं या हार्मफुल एजेंट्स हैं उन्हीं को डिस्ट्रॉय करना है, आपको सबको डिस्ट्रॉय नहीं करना है। Following are important bio fertilizer in paddy field, देखो ध्यान दो, पैडी फील्ड का मतलब क्या, धान के खेत। धान के खेत में क्या होगा, पानी। पानी में कौन सर्वाइव कर सकता है, बीजीए। तो बीजीए को आपको करेक्ट आंसर बनाना होगा। नॉस्टॉक एनाबीना इसके लिए करेक्ट आंसर बन जाएगा, बाकी यहाँ पर ऐसे कोई सर्वाइव नहीं करेगा। स्ट्रेप्टोकाइनेज इंक्लूड एज फॉलोइंग, सही बात है, क्लॉड बस्टर की तरह यूज होता है। इस पर और भी अन्य अन्य तरीके से फ्रेमिंग है, आगे भी क्वेश्चन आपको मिलेंगे एक दो अच्छा चूंकि सेगमेंट है ये। First antibiotic discovered by Fleming during study on following bacteria, देखो अब बढ़िया है, वो, वो जो क्वेश्चन था उसकी यहाँ और क्लैरिफिकेशन मिल रही है। स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया पर जब वो स्टडी कर रहे थे तभी उन्होंने फर्स्ट एंटीबायोटिक की डिस्कवरी की थी फ्लेमिंग ने 1929 के अंदर, ठीक है। वो डेट भी याद रख सकते हो क्योंकि एनसीईआरटी में तो है नहीं। Cyclosporin obtained from following Trichoderma polysporum, ये इंफॉर्मेशन बेस्ड है क्योंकि एक्चुअली यहाँ पर अपने एप्लीकेशन ऑफ बॉटनी है, जो है वो है, उसमें कोई चेंज नहीं किया जा सकता, कोई बहुत ज़्यादा कंसेप्ट भी नहीं होते। Following crop contain maximum vitamin C, vitamin C आपके लिए बिटर गार्ड में खूब सारी होती है, बथुआ में खूब सारी होती है, बथुआ जैसे चीलवा वगैरह कहते हैं अपन लोग, है ना। ये क्या इसमें प्रोटीन होगी, पंपकिन में ए होगी, कैरोटीन में ए होगी, तो सेकंड हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट है potato pomato is develop by following process. Pomato जहां पर पोटैटो और टमाटो की सेल होती है वो आपस में कैसे, तो सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन कायिक संकरण इसका परफेक्ट आंसर बनता है। उसके बाद में हम टिश्यू कल्चर कराते हैं। एससीपी का कोई लेना देना नहीं है, ये दोनों हो ही नहीं सकते कभी भी। हाँ ये बात सही है, लेकिन पोमेटो आप डेवलप कैसे करोगे? टोमेटो को डेवलप बाय फॉलोइंग प्रोसेस, तो सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन से बनाते हैं हम पोमेटो को। निम्न प्रक्रिया द्वारा विकसित किया जाता है, विकसित किया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ है, तो इसमें हम फर्स्ट आंसर करेक्ट मान के चलेंगे। ओके, हाँ, Jaya Ratna are hybrid variety of following plant किसकी है? जया रत्ना राइस की है। बढ़िया क्वेश्चन है, पॉसिबल क्वेश्चन है, थर्ड इसका करेक्ट आंसर बन रहा है। Following bacteria used as biofertilizer and found in symbiosis relationship with leguminous. देखो इस लाइन से तुम्हें क्लैरिफिकेशन मिल गया कि राइजोबियम ही इसका करेक्ट आंसर बनेगा। निम्न जीवाणु जैव उर्वरक उर्वरक हैं, नो डाउट। लेगुमिनस पौधों में सहजीवी संबंध में पाए जाते हैं, तो राइजोबियम इसका परफेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। Cyclosporin A use during the organ transplantation in human as immunosuppressive. Actually होता क्या है कि सेल मीडिएट जो इम्यून सिस्टम होता है एक बॉडी के अंदर, तो वो क्या करता है, किसी फॉरेन जो सेल्स होती हैं या बॉडी ऑर्गन होते हैं उन्हें रिपेल करता है, रिजेक्ट करता है। तो इसीलिए किसी की बॉडी में अगर कोई ऑर्गन ट्रांसप्लांट दूसरी बॉडी से किया गया है तो जो खुद की बॉडी होती है उसे वो रिजेक्ट करती है। तो खुद के इम्यून सिस्टम को सप्रेस करने के लिए साइक्लोस्पोरिन उस टाइम उसके इंजेक्शन के तौर पर दिया जाता है, जब तक कि वो बाहरी ऑर्गन, फॉरेन फॉरेन जो ऑर्गन है, अदर बॉडी का जो ऑर्गन है वो अडॉप्ट नहीं हो जाता, तो तब तक इसमें इम्यूनोसप्रेसिव साइक्लोस्पोरिन को दिया जाता है। अच्छा है, बढ़िया है, पॉसिबल क्वेश्चन है। माइकोडर्मा से, ट्राइकोडर्मा से ये बनता है। Following include as a S C P. S C P के फॉर्म में कोई किसे यूज करो, यूरोथ्रिक्स तो मल्टी सेलर है, एल ए बी आपका प्रोटीन बनाता नहीं है, तो ये दोनों हो नहीं सकते। आपके लिए सेकंड करेक्ट आंसर बन जाएगा। क्लियर? नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है mycorrhiza help in plant as following. Mycorrhiza पौधों में निम्न प्रकार से सहायक है। कैसे? बढ़िया है, सैलिनिटी के लिए रेजिस्टेंस प्रोवाइड करता है, लवणीयता के लिए प्रतिरोधकता देता है, प्रोवाइड रेजिस्टेंस ड्राइनेस, ड्राइनेस में भी ये हेल्प करता है, क्योंकि जो फंगस माइसीलियम होते हैं रूट में एसोसिएट होके वो ज़्यादा से ज़्यादा मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करने में हेल्प करते हैं। Provide resistance resistant against root borne disease, ये भी सही है। तो ऑल ऑफ these इसके लिए करेक्ट आंसर हमारे लिए बन जाता है। माइकोराइजा हमारी जो ड्राई सॉइल होती है उसमें काफ़ी अच्छा रोल प्ले करता है। ये एनसीईआरटी में सब कुछ लिखा है। Recorded evidence of plant breeding dated back to, 9000 से 11000, बिल्कुल सही है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। कहा जाता है कि ह्यूमन, आपने ह्यूमन एवोल्यूशन में पढ़ा हो तो इंसान ने एग्रीकल्चर लगभग 10,000 साल पहले स्टार्ट की थी, लेकिन यही डिजिट आप अगर प्लांट ब्रीडिंग वाले हिस्से में लेते हो तो 9 से 11,000 वहाँ लिखी गई है। एक अच्छा क्वेश्चन हमारे लिए बन सकता है इस पर। नेक्स्ट चलते हैं, which is not include as a plant breeding process. Plant breeding में आप किसे इंक्लूड नहीं करोगे? देखो याद रहे, जेनेटिक इंजीनियरिंग हम प्लांट ब्रीडिंग में यूज नहीं करते, क्योंकि जेनेटिक इंजीनियरिंग अगर हम यूज करते हैं तो क्योंकि प्लांट ब्रीडिंग से जो हमें आ, नए ऑफ स्प्रिंग्स मिलते हैं या न्यू ट्रैट्स मिलते हैं, उनमें डिजायरेबल नॉन डिजायरेबल दोनों होते हैं। इसीलिए तो आप लोगों ने बायोटेक्नोलॉजी को ध्यान से पढ़ा हो तो वहाँ ये बात डिस्कस भी की गई है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग हम इसलिए करते हैं आज की डेट में कि हम सिर्फ डिजायरेबल करेक्टर को ही ऑफ स्प्रिंग में लाना चाहते हैं, वहाँ पर अनडिजायरेबल को नहीं। लेकिन जेनेटिक इंजीनियरिंग में आपको दोनों मिलते हैं, तो इसका मतलब है जेनेटिक इंजीनियरिंग आप वहाँ यूज नहीं करोगे। तो थर्ड अपने लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, एग्रीकल्चर फील्ड कंट्रीब्यूट जीडीपी, बढ़िया है। भारत में जो जीडीपी है उसका जो एग्रीकल्चर का जो कंट्रीब्यूशन है वो 33% है ना। तो टेक्निकली देखा जाए तब भी किसान परेशान है, ये सोचने की बात है, है ना। जिसका जीडीपी में सबसे ज़्यादा योगदान है उसी को कंट्रीब्यूटेड कम किया जाता है। हम्म, खैर ये अलग विषय है। तो फर्स्ट अपने लिए करेक्ट आंसर बनता है। Next, Sonalika and Kalyan Sona are are semi dwarf variety of following plant. Sonalika Kalyan Sona किसकी अर्धवामन किस्म है? तो वो है अपनी वीट की, ठीक है। ये अपने ग्रीन रिवॉल्यूशन में बड़ा ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। गेहूं का प्रोडक्शन काफी स्केल पर बढ़ा दिया था। Red rot of sugar cane, देखो भाई प्लांट ब्रीडिंग वाले हिस्से में ये डिसीज दी गई है, है ना। मेरा ऐसा मानना है पॉसिबल क्वेश्चन है, क्योंकि अभी कुछ सालों से इस पर कोई क्वेश्चन बने नहीं है। Red rot of sugar cane in is a plant disease causes by fungus. मैं चाहता हूं कि इसमें आप फंगस को भी याद रखें। फंगस का नाम है यहाँ कोलेटोट्राइकम, ए कोलेटोट्राइकम, जो कि आपके ड्यूटेरो, कौन, ड्यूटेरोमाइसिटीज का मेंबर है, ठीक है। तो इसे भी याद रखना, ये अपने फंगस वाले हिस्से में ड्यूटेरोमाइसिटी में लिखा है, तो मे बी पॉसिबल कि वो आपको प्लांट ब्रीडिंग की डिसीज को इसके कॉजल ऑर्गेनिज्म से कनेक्ट करके भी पूछ सकते हैं। याद रखना फंगल डिसीज है ये red rot of sugar cane. Next चलते हैं, black rot of crucifer, according to me very very important है ये क्वेश्चन। ये एक बैक्टीरियल डिसीज है, कौन सी है? बैक्टीरियल। आप लोग इस बैक्टीरिया का भी नाम लिख लेना, जेंथोमोनास है ना, कंपेस्ट्रिस, कंपेस्ट्रिस या कंपेस्ट्री, ये तो चलो जेंथोमोनास आप याद रखना, एक बैक्टीरियल डिसीज है। हम्म, ऐसे ही एक प्लांट डिसीज और याद रखना है आपको, सिट्रस कैंकर, उसमें भी जेंथोमोनास सिट्री आता है, है ना, ब्लैक रोड ऑफ ये। टर्निप मोजाइक डिसीज, ये भी वहीं पर लिखी है, ये वायरल डिसीज है। हमने इसके एजेंट्स आपसे नहीं पूछे हैं क्योंकि एजेंट पूछते से ही आप सोचते कि डाइवर्सिटी को इसमें मिक्स कैसे कर दिया, ठीक है। तो कहने का मतलब फिर भी मेरा ऐसा मानना है कि आपको उनके कॉजल और एजेंट भी याद रखना चाहिए। ये भी वहाँ पर अपने प्लांट ब्रीडिंग वाले हिस्से में डिसीज दी गई है, तो अपने लिए सेकंड करेक्ट आंसर बन जाएगा। मोजाइक फॉर्मेशन वायरल इन्फेक्शन का एक सिम्टम है, ठीक है। Himgiri is a variety of following plant which develop by plant breeding, ठीक है। हिमगिरी किसकी किस्म है? तो हिमगिरी गेहूं की किस्म है, वीट की किस्म है। सेकंड अपने लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। Following chemical and radiation used induce artificial mutation. Artificial mutation में देखो बहुत सारी चीजें हैं जो कि एनसीईआरटी ने सिर्फ गामा रेडिएशन है इसलिए मैंने दिया, अदरवाइज तो और भी बातें की जा सकती थी। जैसे एक कॉल्चिकम सब्सटेंस होता है, कॉल्चिसिन सब्सटेंस होता है जो एक लिलिएसी का मेंबर होता है, क्या कॉल्चिसिन, कॉल्चिकम क्या होता है, कॉल्चिकम, कॉल्चिकम ऑटोमेनेल, कॉल्चिकम ऑटोमनेल, ये एक लिलिएसी फैमिली का मेंबर है, लिलिएसी, याद रखना, ये भी यूज होता है। नाइट्रस ऑक्साइड यूज होते हैं, है ना। इवन, इसमें एक्सरे भी प्लांट में म्यूटेशन कॉज कर सकता है। तो गामा रेज एनसीईआरटी में लिखा है, बाकी इसके लिए कोई आंसर नहीं बनेगा। नेक्स्ट चलते हैं। परभनी क्रांति रिलेटेड विद फॉलोइंग प्लांट बहुत बार पूछा जाता है। और परभनी क्रांति एक्चुअली भिंडी की एक, आ, एक जो हाइब्रिड है इस वैरायटी उसे बनाया गया है परभनी क्रांति। ये जो है कुछ वायरल डिसीज के लिए, अगला क्वेश्चन एक मिलेगा आपको, वायरल डिसीज के लिए रेजिस्टेंस बनाई गई है और ये म्यूट ये इसमें ब्रीडिंग प्रोसेस की। Following character of maize plant provide resistance against the maize stem borer, बढ़िया है, एनसीईआरटी में ये तीनों ही पॉइंट लिखे गए हैं, इसीलिए मैंने आपको ऐसे तीनों को ही एक साथ देने की कोशिश की है। तो फोर्थ इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं।
हिडन हंगर बढ़िया है, मतलब आज कहा जाता है कि थ्री बिलियन जो पीपल्स हैं वो हिडन हंगर से ग्रसित है, मतलब इन्हें पे भरपेट खाना तो मिलता है, लेकिन जो जो न्यूट्रिएंट्स हैं, रिक्वायर्ड न्यूट्रिएंट्स हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं खासतौर से, वो अवेलेबल नहीं हैं, क्योंकि ये इतने कैपेबल नहीं हैं कि वो सारी चीज़ें ये खरीद सकते हैं। मीट है, दूध है, आपके बीन्स हैं, अच्छी पनीर है, तो उस वजह से इनको माइक्रो न्यूट्रिएंट नहीं मिलते हैं। और इसका साइड इफेक्ट क्या होता है? रिड्यूस लाइफ स्पान, जीवन काल छोटा हो जाता है, डिस्क बीमारी का खतरा इनके लिए हमेशा बना रहता है, मेंटल एबिलिटी भी इनकी कम हो जाती है। बढ़िया है, एनसीईआरटी में लिखा है, फोर्थ इसका करेक्ट आंसर है, आपको इसे याद रखना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी। नेक्स्ट है मिसमैच्ड पेयर, ठीक है, बढ़िया है। सरसों, मस्टर्ड में विटामिन सी, स्पिनच में आयरन, गार्डन पी में विटामिन, गार्डन पी में विटामिन ए नहीं मिलेगा क्योंकि ये प्रोटीन के लिए होता है, मटर की बात हो रही है यहाँ, ए ठीक है, तो मिसमैच में हम थर्ड आंसर बना देंगे। नेक्स्ट चलते हैं, select right statement for explant. Explant का मतलब है वो टिश्यू जिसके जरिए हम टेस्ट ट्यूब में एक प्लांट को प्रोड्यूस कर सकते हैं। मतलब इस तरीके से कैलस बनेगा, उसके बाद इसमें एक नया प्लांट आप प्रोड्यूस कर सकते हो, यहाँ रूट्स आ जाएंगी, तो इसे, इस चीज़ को एक्सप्लांट कहते हैं। वो सेल हो सकती है, वो, वो आपके लिए टिश्यू भी हो सकता है, और उस वजह से हम एक प्लांट को प्रोड्यूस करें तो इसे हम एक्सप्लांट करेंगे। सेल और tissue use to prepare produce, कोशिका अथवा ऊतक परखनली में संपूर्ण पौधे के निर्माण के लिए उपयोग, ठीक है ना। तो फर्स्ट हमारे लिए करेक्ट है। एनी अदर, अदर प्लांट नहीं, no living plant tissue, non living, non living तो कैसे बनाएगा, एपरेटस नहीं, एपरेटस इसका अलग होता है जिसे हम इंक्यूबेटर कहते हैं। नेक्स्ट है tomato cell is prepared by hybridization of following, किसमें हाइब्रिडाइजेशन कराओगे? One complete cell of potato of tomato, नहीं एक सेल नहीं, आपको दोनों की अलग अलग सेल चाहिए। एंडोसियम गाइनोसियम बिल्कुल नहीं। प्रोटोप्लास्ट बढ़िया है, protoplast both protoplast tomato and potato cell के प्रोटोप्लास्ट चाहिए, मतलब इनकी सेल वॉल रहित, सेल वॉल को हटाने के लिए यहाँ सेलुलेज एंड पैक्टिनेज सबसे पहले यूज होते हैं, तब टमाटो और टमाटो की सेल से हमें प्रोटोप्लास्ट ऑब्टेन होते हैं और आपके लिए इसीलिए थर्ड करेक्ट आंसर बन जाएगा। Spirulina contain maximum protein member of following, ये बीजीए और साइनोबैक्टीरिया के मेंबर हैं, बढ़िया है अपने लिए फर्स्ट और सेकंड। मेरा ऐसा मानना है इसको आपको याद करना ही होगा। ऐसे ये क्वेश्चन एनसीईआरटी से है और आज से दो साल पहले NEET में भी क्वेश्चन बन चुका है। हम्म ऐसे following creates more demand of seed, बढ़िया ये है, मतलब वैसे ही आज पर्याप्त खाद्यान्न नहीं है, कई देशों में तो आप देखते हो कि कितना अनाज का संकट चलता है। इवन पाकिस्तान है, आपके अफगानिस्तान में अभी इंडिया ने ही बहुत सारा अनाज गेहूँ भेजा था, आपने सुना होगा। तो आप टेक्निकली सोचो, जो लोग मांसाहार करते हैं तो एनसीईआरटी कहती है कि एक किलो चिकन बनाने के लिए कम से कम उसमें तीन से दस किलो अनाज का उपयोग किया जाता है, जब वो पोल्ट्री फार्म में ग्रो करता है एक से दो महीने तक। तो सोचो आपने एक चिकन खा के एक टाइम में क्या किया, आपने लगभग दस किलो अनाज एक बार में ही खा लिया। अगर आप सिर्फ अनाज खाते तो शायद वो अनाज दूसरे लोगों को भी भोजन के रूप में उपलब्ध हो जाता। तो लोग जो आज की डेट में ग्रेन से मीट की ओर डाइट में कन्वर्ट हो रहे हैं, वो अनाज की डिमांड और भी बढ़ा रहा है। अकॉर्डिंग टू मी एक बढ़िया यहाँ पर क्वेश्चन है, एनसीईआरटी बेस्ड है और रियल लाइफ में भी सोचने लायक एक क्वेश्चन है ये, सिर्फ PMT के लिए नहीं। Which part would be most suitable for raising virus free plant from micro propagation, बढ़िया है, एनसीईआरटी में लिखा है। इसके लिए याद रखना बीएसपी, बीएसपी है ना, बनाना बनाना शुगर केन पोटैटो, ये एनसीईआरटी में लिखे हैं, लेकिन हम मेरिस्टेम को यूज करेंगे। इस टाइप से अलग-अलग तरीके से दो या तीन क्वेश्चन फ्रेम किए गए, क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसे हैं कि किसी न किसी स्वरूप में जरूर आ जाते हैं। तो मेरा ऐसा मानना है इस एरिया से अगर क्वेश्चन बनेगा तो इसी में कहीं ना कहीं कोई ना कोई क्वेश्चन सेट हो जाएगा। तो मेरिस्टेम का यूज करते हैं आ, इसको बनाने के लिए। Jaya Ratna develop in India related with, किससे? ग्रीन रिवॉल्यूशन से रिलेटेड है। येलो अपनी होती है ऑयल प्रोडक्शन से, पिंक रिवॉल्यूशन होता है मटन प्रोडक्शन से, मतलब स्लॉटेड हाउसेस से जो निकलता है। ब्लू रिवॉल्यूशन हमारे आ, उससे होता है, मतलब एक्वेटिक जो एनिमल्स होते हैं, मछली वगैरह, उनकी प्रोडक्शन से होता है। A collection of plant and seed having diverse allele of all the genes of the crop are is called. पौधों बीजों का संग्रह जिनमें एक फसल के सभी जीन के विविध एलील उपस्थित होते हैं, तो जीन पुस्तकालय यानी कि जीन लाइब्रेरी, जहां पर हम जीन को कलेक्ट करके रख सकते हैं। देखो आजकल हो क्या रहा है कि इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं, बहुत सारी विलुप्त होती चली जा रही हैं, तो हमें आ, जीन बैंक भी कह सकते हो या जर्मप्लाज्म लाइब्रेरी कह सकते हो, जीन लाइब्रेरी कह सकते हो। वहाँ पर आप जेनेटिक्स नहीं, हर्बेरियम में आप ड्राई प्लांट्स को रख सकते हो, म्यूजियम में भी नॉर्मली लिविंग नहीं रखे जाते हैं। तो ये इनमें से कोई भी आंसर नहीं बनेगा, फर्स्ट इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं।
सोमा क्लोन, सोमा मतलब somatic cell, are obtain by, कैसे ऑब्टेन करोगे? प्लांट ब्रीडिंग से आप नहीं करोगे। सिमिलर सेल, क्लोन, क्लोन होना चाहिए, सिमिलर सेल। टिश्यू कल्चर से आप सोमा क्लोन प्रोड्यूस कर सकते हो। जेनेटिक डिसऑर्डर नहीं, बोथ फर्स्ट एंड सेकंड होगा नहीं। जैसे ही प्लांट ब्रीडिंग करोगे तो तुम्हें दो पेरेंट के करेक्टर्स नजर आएंगे, तो वो सोमा क्लोन नहीं कहलाएगा, है ना। तो आपके लिए फर्स्ट करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, ये people recovering from the long illness, लंबी बीमारी से वो रिवाइव हो रहे हैं, include the spirulina the in their diet because, लंबी बीमारी से उबरने के बाद में अक्सर ये स्पाइरुलिना का यूज करेंगे। तो क्यों करें, क्यों करें? क्योंकि ये जो है इनमें प्रोटीन सफिशिएंट अमाउंट में होते हैं। Make the food easy digest, ऐसा कुछ नहीं है, ये रिच प्रोटीन है इनके अंदर, हैज एंटीबायोटिक प्रॉपर्टीज, माइक्रोफ्लोरा, ऐसा कुछ भी नहीं है। सेकंड हमारे लिए करेक्ट आंसर बनता है। Next, which of the following is a correct match between crop and variety? कैसे मैचिंग हो रही है? वीट, हिमगिरी, हमेशा याद रखना ये आपके मैचिंग नहीं है, अपना एनसीईआरटी में देख सकते हैं। स्वर्णिम है ना, तो इनको देखें और चीज़ों को समझें, याद करें, है ना, ये याद करने वाली चीज़ें हैं। Spirulina is a SCP, can serve as a food rich in protein, mineral, vitamin, which is grow easily on. बढ़िया, मतलब पोटैटो प्रोसेसिंग, जैसे चिप्स आप देखते हो मार्केट में कितने सारे अवेलेबल हैं, तो इन्हें आलू को ले जाया जाता होगा खेतों से या मार्केट से, फिर इन्हें वॉशअप किया जाता होगा, इनकी आउटर कवरिंग को हटाया जाता होगा, तो इसमें बहुत सारा पानी यूज होता होगा, वो उस पानी में स्टार्च भी होता होगा, ये जहाँ कलेक्ट होगा वहाँ स्पाइरुलिना बड़े आराम से सर्वाइव हो सकता है। एनिमल मैन्योर मतलब गोबर खाद ऐसे, ये भी कहीं पानी में अगर जाता है तो वहाँ पर उगाया जा सकता है। सीवेज में भी आप स्पाइरुलिना और क्लोरेला एससीपी को उगा सकते हो, ठीक है। ऑल ऑफ these इसके लिए परफेक्ट आंसर बनता है। मैक्सिमम इंफॉर्मेशन देने की कोशिश की गई है इसमें। नेक्स्ट चलते हैं, बढ़िया है, अच्छा क्वेश्चन है, पॉसिबल क्वेश्चन है। Match the following column first and second, column को सेकंड को करिए। तो इसमें आप क्या देखोगे, इसमें आपका राइस, राइस से चलो तो राइस रत्ना हो गया है ना, वीट हिमगिरी हो गया, ठीक है। अब इसके बाद में आप क्या देख रहे हो, वैसे तो यहीं से तुम्हें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन मिल जाना चाहिए। आंसर डी में थर्ड जा रहा है और सी में सेकंड, डी में थर्ड, डी में थर्ड, सी में सेकंड यहाँ है और, और, और कहाँ है, कहीं नहीं है। लो भाई, तो बी में फोर्थ जाएगा, बी में ओकरा मतलब आपकी पुष्प, ये पूसा स्वान, सवानी, याद रखना इसको, और आपका चिली पुष्पा आ, पूसा सदाबहार, ठीक है, ये सब चीज़ें नो डाउट इसमें कोई लॉजिक नहीं है, हमें याद करनी पड़ेगी। Which one is a bio fertiliser? Bio Agrobacterium देखो फर्टिलाइजर नहीं है, इससे हमने टीआई प्लाज्मिड ऑब्टेन किया था, सॉइल में पाया जाता है, लेकिन ये फर्टिलाइजर ये तो इवन लेगुमिनस प्लांट में क्राउन गार्ड डिसीज करता है, तो ये आपका आंसर नहीं होगा, नॉन स्टॉप परफेक्ट आंसर बन जाएगा, ये नहीं है, ये हम इसे as a bio controller use कर सकते हैं, वैसे नहीं, तो अपने लिए सेकंड करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट है आपके लिए which of the following microbes are not use as a source of single protein. किसे यूज नहीं करोगे? क्लोरेला को यूज करेंगे, स्पाइरुलिना को यूज करेंगे, मीथेनोजेंस, इससे तो मीथेन का प्रोडक्शन होगा, तो हमारे लिए ये सही आंसर बन जाएगा, हम इसका यूज एससीपी के फॉर्म में नहीं करेंगे। क्लियर? नेक्स्ट चलते हैं, ये बढ़िया है, green revolution in India initiate during the following time period, तो 1960 के आसपास इसका रिवॉल्यूशन स्टार्ट हुआ था। तो मुद्दे की बात ये थी कि देश आज़ाद हुआ, उसके बाद अंग्रेज यहाँ से गए, सफिशिएंट फूड अवेलेबल नहीं था इंडिया में, उसके बाद में ग्रीन रिवॉल्यूशन का कंसेप्ट आया और उसमें काफ़ी कुछ प्रमोट किया गया कि कुछ भी करो एनी how हमें प्रोडक्शन हाई चाहिए जिससे कि हम अपनी जनसंख्या को भरपेट खाना खिला सके। तो ग्रीन रिवॉल्यूशन कंसेप्ट 1960 के आसपास स्टार्ट हुआ था। यस, नेक्स्ट याद रखने लायक चीज़ है, the technique obtain large number of tissue, ये प्लांट आप कैसे बना सकते हो अधिक संख्या में पादप, कम समय में कम स्थान पर अधिक संख्या में, तो एक ही प्रोसेस है माइक्रो प्रोपेगेशन, बाकी आपके पास कोई दूसरी टेक्निक नहीं है। फोर्थ करेक्ट है। Fungicide anti antibiotics are chemical that, सीधे आ जाओ फंजीसाइड से फंगस को, इसको बैक्टीरिया से, ठीक है, कवकनाशी से कवक को कर दो, प्रतिजैविक से जीवाणु को कर दो, तो सेकंड करेक्ट आंसर बनेगा। यहाँ पर ये कह रहा है कि इससे कर दो, तो ये यहाँ गलत हो गया, ठीक है, दो ही पॉसिबल क्वेश्चन है, आंसर है इसमें जिनमें आप कंफ्यूज हो सकते हो, तो सेकंड इसका करेक्ट आंसर बनता है। मैच द फॉलोइंग, बढ़िया है, अच्छा क्वेश्चन है आपका। वीट सोनालिका हो गया, वीट एटलस हो गया, राइस में रत्ना हो गया, राइस में जया हो गया, ठीक है, ब्रेसिका में ये हो गया और आपके लिए ये हो गया, ठीक है। आ, अब आप देख लें, ए में आपका जा रहा है फर्स्ट देन सिक्स, ए में फर्स्ट सिक्स कहाँ दिख रहा है आपको? लो भाई आंसर तो आपको यहीं से मिल गया। बी में आपका सेकेंड एंड फोर्थ है, बी में सेकेंड देन फोर्थ, ठीक है, तो आपके लिए थर्ड करेक्ट आंसर बनता है। पॉसिबल क्वेश्चन है, बढ़िया क्वेश्चन है, याद रखना। अपना ये क्वेश्चन है is responsible for the green revolution, हरित क्रांति के लिए कौन जिम्मेदार है ना, बढ़िया है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। Professor Lal Singh, professor Lal Singh actually India में इन्होंने स्टार्ट किया था अपने लिए क्या, आ, जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग प्रोसेस थी उसको स्टार्ट किया था, तो ये नहीं है। नॉर्मली वारलॉक बिल्कुल एनसीईआरटी में लिखे हुए हैं। एक गुरुदेव ऐसा कुछ नहीं है, गुहा माहेश्वरी ऐसा कुछ नहीं है, तो सेकंड अपने लिए करेक्ट आंसर बनता है। ठीक है, ओके चलते हैं। Pusa Gaurav is a variety of Brassica which is resistance for the following pest. ये एफाइड्स के लिए आ, है, ये बढ़िया है, एफाइड याद रखना। Abelmoschus esculentus is botanical name of following, ये भिंडी का बॉटनिकल नाम है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। Select mismatch pair given below, है ना, मिसमैच पेयर कौन है? ब्रेसिका कल्याण सोना नहीं होगा, बाकी ये ऑफिसिनेरम है, सोनालिका है, ये रत्ना है। थर्ड आपके लिए करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं। Following is not a viral disease. Viral disease कौन है? ब्राउन रस्ट ऑफ व्हीट, लो भाई ये फंगल डिसीज हो गई, कौन सी? फंचाई, फंचाई की डिसीज है, तो आपके लिए थर्ड करेक्ट आंसर यहाँ पर बनता है। ये कंसीडर द फॉलोइंग, ठीक है, हाँ ये है आ, कौन सा, which is shape of TMV. TMV tobacco mosaic virus को आप वहां देखना जाके, ये रॉड शेप फॉर्म में आपको नजर आएगा, तो ये बढ़िया है, पॉसिबल क्वेश्चन है। एलोंगेटेड फॉर्म में है, uh, दंडाकार छड़ाकार है। कंसीडर द फॉलोइंग क्या है? Inhibit disease causing microbes, improve nutritional quality, increase vitamin B twelve. तो बी ट्वेल्व बढ़ा दिया तो ये सीधा लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया की ओर जा रहा है, बाकी किसी के करेक्टर नहीं है, तो ये अपने लिए परफेक्ट आंसर बनता है क्या, फर्स्ट। नेक्स्ट चलते हैं। The puffed, puffed मतलब ऐसे फूल जाता है आटा, तुमने देखा होगा, तो आटे का फूलना किसकी वजह से होता है? एक्चुअली ऐसे फर्मेंटेशन होता है तो सी ओ टू प्रोड्यूस होती है, और सी ओ टू जैसे कहते हैं ना ब्रेड में जो स्पोर्स आते हैं, ब्रेड के जो स्पोर्स होते हैं, पोर्स होते हैं, स्पंजी नेचर होता है, वो सी ओ टू की वजह से ही होता है। क्लियर? ऐसे अगला चलते हैं। Following is not represent prokaryotic cell but include as a biofertilizer. ये प्रोकैरियोटिक, निम्नलिखित प्रोकैरियोटिक कोशिका का प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं, लेकिन जैव उर्वरक के रूप में शामिल हैं। ठीक है, तो माइकोराइजा, माइकोराइजा एक्चुअली क्या है, आपके रूट एंड फंगस का ये एक सिम्बायोसिस, ये एसोसिएशन है, आ, ये क्लियर, ये हो जाता है। नेक्स्ट चलते हैं। Agriculture account for approximately of India GDP and employ near of the following population. देखो 33% ऑफ जीडीपी में 62% ये एम्प्लॉयमेंट भी देता है। कहा तो याद आता है पहले कि लोग 80% लोग गांव में रहते हैं, अब कम हुए हैं, शहरों में ज़्यादा होते हैं, तो अभी भी एम्प्लॉयमेंट 62% एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग लिखा है।
आ, हमारी खेती प्रदान करे। तो today all our major food crop are derive from, देखो याद रहे कि जितनी भी, याद करो इंसान ने खेती कब शुरू की, दस हज़ार साल पहले। तो उससे पहले क्या था, सारे जो प्लांट थे वो वाइल्ड थे, जंगली थे। हम भी जंगली थे। हम जब सिविलाइज हुए धीरे धीरे तो हमने वाइल्ड प्लांट को ही फिर अपने डोमेस्टिकेशन के जरिए अपने यूज में आ, आ, लिया और अल्टीमेटली उन्हें डोमेस्टिक में कन्वर्ट किया। What is the root of any breeding program? Collection of variability, है ना। प्रजनन के कार्यक्रम का आधार क्या है, चाहे वो प्लांट ब्रीडिंग हो, चाहे आप कोई दूसरी ब्रीडिंग करते हो। प्लांट ब्रीडिंग के केस में भी देखा जाएगा तो कलेक्शन ऑफ वेरिएबिलिटी, है ना। तो ये ये हमें देखो, मैंने एक लेख में पढ़ा था कि अमेरिका जो है आ, किसी भी देश में कोई भी फसल उगाई जा रही है उसके जर्म प्लाज्म को कलेक्ट कर रहा है। तो इससे क्या होगा, हमारी बहुत सारी जो कंपनी है वो भी ऐसा करती हैं। जितने ज़्यादा वेरिएबिलिटी होंगे आपके वाइल्ड रिलेटिव होंगे या प्लांट्स होंगे, उतने ज़्यादा आप डिज़ायरेबल प्लांट्स को प्रोड्यूस कर सकते हो। तो इसीलिए हमें जर्म प्लाज्म को कलेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारे लिए जो प्लांट ब्रीडिंग प्रोग्राम है वो पॉसिबल होगा। नेक्स्ट चलते हैं। Saccharomyces cerevisiae is known as, क्या सैक्रोमाइसिस सेरेविसी जाना जाता है किससे? बेकर सीस्ट भी कहते हैं, ब्रेवर्स भी कहते हैं, ब्रैकेट फंजाई तो हम बेसिडियोमाइसिटीज को कहते हैं, तो ये हो नहीं सकता, ठीक है। तो अपने लिए ये रॉन्ग हो रहा है, लेकिन फर्स्ट एंड सेकंड दोनों करेक्ट हो रहे हैं, तो फोर्थ इसके लिए करेक्ट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं। A wide range of pathogens affected the yield of, देखो ज़्यादातर डाइवर्सिटी कहाँ है, क्लाइमेटिक कंडीशन में। तो याद रहे जहाँ डाइवर्सिटी ज़्यादा है, प्लांटेशन ज़्यादा है, प्रोडक्टिविटी ज़्यादा है, वहाँ पर फसलें भी ज़्यादा बर्बाद की जाएंगी। यानी कि माइक्रोब्स के लिए तो कहा जाता है तीस से चालीस परसेंट ये डिस्ट्रॉय कर देते हैं हमारे जो खाद्यान्न है उनको। इवन कभी कभी तो हंड्रेड परसेंट भी कर सकते हैं, पूरा एकदम से डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो ट्रॉपिकल एरिया में डाइवर्सिटी ज़्यादा है, वहीं पर सबसे ज़्यादा, क्योंकि यहाँ तो वेजिटेशन ही नहीं है, तो यहाँ डिस्ट्रॉय कैसे करोगे ऐसे। नेक्स्ट चलते हैं। Select incorrect statement, all pest may destroy from nature. देखो कभी नहीं, एनसीईआरटी कहती भी है कि आप कुछ भी कर लो, पेस्टिसाइड यूज करोगे, सारे पेस्ट तुम दुनिया से कभी मार ही नहीं सकते, खत्म कर नहीं सकते। और, और इस एनसीईआरटी ये भी कहती है कि ये नेचर के लिए भी सही नहीं है कि आप एक स्पीसीज को डिस्ट्रॉय कर देते हो अपने लाभ के लिए। क्यों? क्योंकि all different type of species represent specific function in nature, they are responsible for stability of ecosystem.
आ, और इसीलिए इकोसिस्टम स्टेबल होगा तो हम इंसान भी जिंदा रहेंगे। तो आपको पहली बात तो ये सोचना भी नहीं है कि हमें स्पीशीज को टोटली एरेडिकेट करना है, हाँ कंट्रोल करना है। इसलिए बायोलॉजिकल कंट्रोल बोला जाता है, पेस्ट कंट्रोल बोला जाता है, ख़त्म नहीं कर सकते। ये स्पेसिफिक है, स्पेसिफिक प्लांट को डिस्ट्रॉय करेगा। Pest control by natural predator भी होते हैं, लेडी बर्ड एक नेचुरल प्रेडेटर है। ऑर्गेनिक फार्मिंग प्रमोट, हाँ बढ़िया, ऑर्गेनिक फार्मिंग में नेचुरल जो बायो कंट्रोलर होते हैं उनको या बायोलॉजिकल कंट्रोलर होते हैं उनका प्रमोशन होता है, उन्हें यूज की परमिशन दी जाती है। Green revolution succeed in triple the food supply. यहाँ क्या गया, इम्प्रूव्ड क्रॉप की वैरायटी यानी कि हाइब्रिड वैरायटी, बढ़िया मैनेजमेंट किया गया, use of agrochemical fertilizers pesticide use किए गए। मतलब ये था कि 1960 के आसपास ये था कि कुछ भी करो एनी how हमें प्रोडक्शन ज़्यादा चाहिए, तो वहाँ आपके केमिकल फर्टिलाइजर्स का भी यूज हुआ, केमिकल पेस्टिसाइड, इन सब चीज़ों का भी यूज बढ़ाया गया, है ना। नेक्स्ट चलते हैं, Indian Agriculture Research Institute New Delhi has also release several vegetable. बढ़िया है, बढ़िया क्वेश्चन है। तो विटामिन ए कहाँ ज़्यादा है? पंपकिन में, ठीक है, टमाटो सी हो जाएगा, टोमेटो, ठीक है। इसके बाद में क्या, आयरन कैल्शियम कहाँ ज़्यादा होंगे? आयरन कैल्शियम बथुआ में होंगे। प्रोटीन कहाँ होगा? गार्डन पी में। तो आपके थर्ड फोर्थ को देख लो, थर्ड में डी, थर्ड में डी कहाँ है? ये रहा, ये रहा थर्ड में डी, ये रहा थर्ड में डी। इसी में देखो प्रोटीन में सी कहाँ है, मतलब फोर्थ में सी, ये भी रहे, ये भी रहे, ठीक है। अब विटामिन ए फर्स्ट में, फर्स्ट में ए कहाँ जा रहा है? फर्स्ट में ए यहाँ जा रहा है, यहाँ जा रहा है आपका डी, तो ये गलत हो गया। आपका करेक्ट आंसर यही होगा, सेकंड में बी हो जाएगा ये, है ना। तो आपके लिए फर्स्ट करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, During hybridization plasmogamy occur but not karyogamy. Hybridization में क्या करोगे, दोनों करना पड़ेगा, कैरियोगेमी भी करनी होगी बट not plasmogamy, ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। प्लाज्मोगेमी भी करोगे, कैरियोगेमी, तभी तो आपको नए कैरेक्टर्स मिलेंगे। तो थर्ड करेक्ट आंसर बनता है। इसमें तो कह रहा है कोई भी हाइब्रिडाइजेशन नहीं, नहीं है भाई। आपके जब न्यूक्लियस फ्यूज नहीं होंगे तब तक नए कैरेक्टर जनरेट कहाँ से होंगे, तो प्लाज्मो कैरियोगेमी दोनों होंगे, है ना। थर्ड करेक्ट आंसर बनता है, बढ़िया है। Capacity to generate the whole plant from any cell and explant, totipotency, पूर्ण शक्ता प्लांट का करेक्टर है, बढ़िया है। हैबरलैंड ने इसको डिस्कवर किया था, स्टीवर्ड ने प्रूव किया था। Not use as a S C P, कौन यूज नहीं करोगे, स्पाइरल करोगे, मिथाइल इसको करोगे, पेनिसिलिन को नहीं करोगे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, Which one is not a fungal disease? Fungal disease नहीं है, ब्लैक ब्राउन रस्ट है, पक्षीनिया से करता है, रेड रोट ऑफ सुगर कोलेटोट्राइकम करता है, है ना, ब्लैक रोट ऑफ क्रूसीफर, है ना, लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो, याद है ये कौन करता है? फाइटोपथोरा, ये किसका मेंबर है? फाइकोमाइसिटीज, माइसिटीज का मेंबर है। फाइटोपथोरा इन्फेस्टेंस पूरा नाम है। ये भी एक फंगल डिसीज है, लेकिन ये बैक्टीरियल डिसीज है, तो हमारे लिए करेक्ट आंसर थर्ड बन जाएगा। क्या? थर्ड। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट है use of certain chemicals and radiation to change the nitrogen base, मतलब म्यूटेशन। म्यूटेशन की बात कर रहे हैं ऑफ द जीन क्रॉप, तो क्या करोगे? म्यूटेशन ब्रीडिंग कहेंगे हम, ठीक है। जीन थेरेपी नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ओके। रिकॉम्बिनेशन में तो डीएनए टुकड़ा आप जोड़ते हो, आप उसमें म्यूटेशन नहीं करते हो, ठीक है। साइंटिफिक वैज्ञानिक प्रक्रिया जिसके द्वारा फसली पौधों में कुछ ऐच्छिक पोषकों की अधिक युक्त मात्रा बढ़ाई जाती है, है ना, तो इसे हम कहते हैं बायोफोर्टिफिकेशन, जैव पुष्टि कहा जाता है, है ना, बायोफोर्टिफिकेशन। तो आप इसी को याद रखना, बढ़िया है, एनसीईआरटी बेस है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, है ना। ऐसे चलते हैं, नेक्स्ट चलते हैं। द बिगेस्ट कॉन्स्ट्रेंट, ये बढ़िया शब्द है, अवरोध ऑफ प्लांट ब्रीडिंग क्या है? बड़ी बाधा क्या है? बाधा है अवेलेबिलिटी ऑफ डिजायरेबल जीन, हमें मिलते ही नहीं। हम जो प्लांट चाहते हैं उसके लिए हमें डिजायरेबल प्लांट भी तो चाहिए, उनके करेक्टर्स परफेक्ट होना चाहिए, तभी जाके आपके। और वाइल्ड कभी-कभी प्रॉब्लम यहाँ हो जाती है, हमें वाइल्ड मिलते ही नहीं। ऐसी कंडीशन में फिर हमें पेरेंट्स में म्यूटेशन कराना होता है। म्यूटेशन एक ऐसी प्रोसेस है, रैंडम है, सडन है, अच्छे भी करेक्टर मिल सकते हैं, बुरे भी मिल सकते हैं, तो इसलिए हम ब्रीडिंग का भी, म्यूटेशन का भी ऑप्शन रखते हैं तब जब वाइल्ड रिलेटिव नहीं मिलते। तो ये सबसे बड़ा टिपिकल काम है, बाधा यही है। आधारभूत संरचना तो पैसा है तो बना सकते हो, ये भी एम्प्लॉय भी ले सकते हो। ये असंबंधित स्रोतों से जीन का स्थानांतरण, transfer of gene from unrelated sources. देखो ये जेनेटिक इंजीनियरिंग का केस है। आप ऐसे नॉर्मली नेचुरल फॉर्म में किसी भी स्पीसीज को आप नहीं ले सकते, क्योंकि रिप्रोडक्शन करना है। इसे रिप्रोडक्शन की डेफिनेशन होती है कि सेम स्पीसीज जो mostly morphological similar feature show करें और उनसे जो रिलेट प्रोड्यूस ऑफ स्प्रिंग है उन्हें फिर फर्टाइल भी होना चाहिए। आप ब्रीडिंग से बना तो सकते हो लेकिन उनका फर्टाइल होना भी तो जरूरी है। ऐसे Next, Saccharomyces officinarum was originally grown in, कहाँ? ये देखो मोटे तना वाला तना है, यील्ड ज़्यादा है। ये साउथ इंडिया में उगता है, लेकिन साउथ इंडिया यहाँ है और मोटा तना है, लंबा भी है, तो शुगर कंटेंट ज़्यादा है। शुगर कंटेंट ज़्यादा है तो यील्ड भी हाई होगी, प्रोडक्शन भी ज़्यादा होगा, यील्ड क्या होगी, हेड शुगर कंटेंट ज़्यादा, हाई कंटेंट भी है। तो फोर्थ हमारे लिए परफेक्ट आंसर बनता है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, कोई डाउट नहीं है। नेक्स्ट चलते हैं, which one of the following is not nitrogen fixing organism? Pseudomonas. ये नाइट्रोमोनास नहीं है, याद रहे, स्यूडोमोनास प्यूटिडा है ना, बाकी सब में नाइट्रोजन फिक्सेशन होगा, नहीं पूछा है नॉट, तो फोर्थ करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, the free living fungus Trichoderma can be used for, कैसे यूज करोगे? मुक्त जीवी कवक ट्राइकोडर्मा का उपयोग निम्न में के लिए कर सकते हो। किलिंग इंसेक्ट, ठीक है, मार दो। बायोकंट्रोल, आप सबको नहीं मार सकते हो। बायोलॉजिकल कंट्रोल प्लांट डिसीज, ये एक्चुअली बायो कंट्रोलर है, ठीक है। ये controlling butterfly caterpillar produce antibiotics, तो इसका बढ़िया करेक्टर है ये। सेकंड। नेक्स्ट चलते हैं, Following explant use to produce virus free, देखो फिर से है, इस टाइप से भी पूछा गया है। एपिकल इंटरकैलरी है तो मेरिस्टेम ही, दोनों से आप यूज कर सकते हो, परमानेंट से कभी नहीं, क्योंकि यहाँ वायरस, देखो एक बात याद रखो, why virus are not represent infection on meristematic region. इसके दो रीजन है, क्योंकि वायरस वहीं से इन्फेक्शन करता है जहां वैस्कुलर सप्लाई होती है, क्योंकि वायरस खुद इन्फेक्शन नहीं कर सकता, उसे एजेंट की रिक्वायरमेंट है, मीडियम की रिक्वायरमेंट है। क्योंकि मेरिस्टेम में वैस्कुलर टिश्यू नहीं होते हैं और हाईली डिवाइडिंग कंडीशन में वो टिश्यू पाया जाता है, इसीलिए वायरस कभी भी मेरिस्टेम को इन्फेक्शन नहीं करते। आप हमेशा दिमाग में ये कंसेप्ट याद रखना। बाकी सब जगह से इन्फेक्शन कर जाएंगे, जहां वैस्कुलर बंडल होंगे वहां पर लोड होकर दूसरे पार्ट में जा सकते हैं, लेकिन मेरिस्टेम से कभी नहीं। तो हमारे लिए करेक्ट आंसर फोर्थ बन जाएगा। अच्छा क्वेश्चन है, पॉसिबल क्वेश्चन है, जबरदस्त वाला है। Which is not included primary sewage treatment? Filtration करो, सेडिमेंटेशन करो, सेपरेट सैंड लार्ज पार्टिकल, लेकिन आप बैक्टीरिया का यूज मत करो, इसे हम फिजिकल ट्रीटमेंट कहते हैं। बैक्टीरिया फंगस आपके यूज होंगे बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट में, तो थर्ड इसका करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, Biogas plant contain following mixture of gases. गोबर गैस संयंत्र में निम्न गैसों का मिश्रण पाया जाएगा, बोलो। नाइट्रोजन, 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 O2। लो भाई आपका सेकंड करेक्ट आंसर है, ठीक है, गुड। नेक्स्ट चलते हैं, At the time of green revolution permitted use of chemical fertilizer use किए गए, chemical pesticide, hybrid plant, all of these. Fourth correct है, याद रखना। तभी इतने लार्ज स्केल पर प्लांट ब्रीडिंग के जरिए प्रोडक्शन बढ़ाता। सिलेक्ट मिसमैच्ड पेयर, कैरेट में होगा lab lab, lab lab actually Sam को बोलते हैं, सैम का बॉटनिकल नाम है डोलिकोज, याद रखना लैब लैब, ठीक है। ये बीन का नाम है, सैम जिसे बोलते हैं, है ना। ऐसे ऐसे कंफ्यूज होते हैं, लैब लैब एनसीईआरटी ने लिख रखा है, इसलिए मेरा मानना है कि एग्जामिनर ने दिया तो तुम्हें दिक्कत आ जाएगी, इसलिए मैंने सैम हिंदी में लिख रखा है। इसमें प्रोटीन होती है, फैट नहीं। स्पिनच में एफ ही होगा, नो डाउट, सही बात है। पंपकिन में विटामिन ए होगा, तो ये सेकंड हमारा करेक्ट आंसर बनता है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट है हमारे लिए inoculum during curd formation content following bacteria. दही बनाओगे दूध से तो क्या चाहिए, एलएबी, उस जो एक चम्मच डाली जाती है ना उसमें पूछा जा रहा है। ओके, thank you. उम्मीद करते हैं कि सारी बातें आपको क्लैरिफाई हो चुकी होंगी, है ना। आपने अच्छा स्कोर किया होगा इस पेपर में और आपने महसूस भी किया होगा इस चीज़ को कि हमने एनसीईआरटी से ही सारी फ्रेमिंग की है। आपके इवन दूसरे टॉपिक में भी मैं आपको इसमें एंट्री नहीं कराई है। Okay, thank you.
Hello दोस्तों, नमस्कार। Myself Ranveer Jakhar, team chemistry CLC Sikar. बेटा जी, आप अपन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का मेन पोर्शन यानी कि जिसको heart of organic chemistry, organic chemistry का दिल कहा जाता है, यानी कि सेकंड पेपर सॉल्यूशन कर रहे हैं। फर्स्ट पेपर आपका कौन सा था दोस्तों? फर्स्ट पेपर था आपका नोमेनक्लेचर और आइसोमेरिज्म, जो आपका कल हुआ था, और आज अपना जो पेपर हुआ है वो कौन सा है? GOC, general organic chemistry. General organic chemistry की कहानी स्टार्ट करते हैं दोस्तों। तो सवाल नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है दोस्तों? Which of the following compounds, जो आपको कंपाउंड दे रखे हैं, the carbon market, जिस कार्बन के ऊपर मार्क किया हुआ है उनमें से कौन सा ऐसा है जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी रखता है। यानी कि आपको पता है दोस्तों कि एस करेक्टर इंक्रीज होंगे, एस करेक्टर इंक्रीज होंगे तो ई एन इंक्रीज होगी, और ई एन इंक्रीज होगी इसका मतलब उसकी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी। ठीक है, ई एन जिसकी ज्यादा उसका मतलब इलेक्ट्रॉन खींचने की पावर उसके पास क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। तो यहाँ पे देखो कौन सा है, sp3 hybridization है, और इसकी बात करें तो कौन सा है दोस्तों, sp2 है, और इसकी बात करें तो कौन सा है, sp, और इसी की भी बात करें तो कौन सा है, sp2। इसका मतलब सबसे ज्यादा क्या रहेगी दोस्तों, sp वाले की ज्यादा रहेगी। तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, थर्ड आंसर की ओर इशारा हुआ। ठीक है, नेक्स्ट सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, सेकंड नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो देखिएगा क्या कह रहा है, What is the correct order of decreasing stability of the following cation? जो अपने को कैटायन दे रखे हैं यानी कि धनायनों के स्थायित्व का घटता हुआ क्रम बताना है दोस्तों। तो प्लस वाले इंक्रीज करते हैं, माइनस वाले डिक्रीज करते हैं। अल्फा हाइड्रोजन जिसमें जितना ज्यादा होगा उसमें हाइपर कॉन्जुगेशन दोस्तों उतना ही ज्यादा मिलेगा, इसका मतलब उसकी रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर उतनी ही ज्यादा मिलेगी ड्यू टू हाइपर कॉन्जुगेशन, उसके स्थायित्व उतना ही ज्यादा, स्टेबिलिटी ज्यादा। और अगर कॉन्जुगेशन कहीं हो रहा है तो इसका मतलब उसकी स्टेबिलिटी हाइपर कॉन्जुगेशन से भी ज्यादा। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो ओनली ऑन अल्फा हाइड्रोजन है दोस्तों, कितने हैं भला, 5 है। यहाँ पे बात करें तो दोस्तों देखो इसकी बात करें तो क्या हो रहा है दोस्तों, लोन पेयर के अल्टरनेट में पॉजिटिव चार्ज है, इसका मतलब क्या मिल गई, बैक बॉन्डिंग। बंधन कैसा है ये अनजाना, ना तूने जाना ना उसने जाना, इसका मतलब इसने जरूर जाना। तो यहाँ पे क्या मिल गई दोस्तों, बीवी मिल गई, और बीवी मिलते ही क्या हो गई, स्टेबिलिटी ज्यादा हो गई, इसका मतलब सेकंड की स्टेबिलिटी क्या रहेगी, फर्स्ट से ज्यादा रहेगी। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो ये बीवी दूर हो गई, यानी कि सिग्मा सिग्मा लोन पेयर हो गया दोस्तों, तो इसका मतलब इसमें क्या नहीं हो सकता, कॉन्जुगेशन नहीं हो सकता। तो अब ये OCH3 किसका इफेक्ट का काम करेगा, माइनस आई, और माइनस वाले कार्बन की कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी को क्या करते हैं दोस्तों, डिक्रीज करते हैं। इसका मतलब सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसका मिलेगी, सेकंड की, उसके बाद में फर्स्ट की, उसके बाद में थर्ड की। थर्ड कैसा हो गया, लिस स्टेबल हो गया, ठीक है। यानी कि stability of carbocation directly proportional है कौन किसके, इलेक्ट्रॉन लीजिंग ग्रुप के, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप के। तो सबसे ज्यादा क्या मिला, 2 1 3, किसमें दे रखा है दोस्तों, 2 1 3 की अगर अपन बात करें तो कौन सा आंसर आ जाएगा, फोर्थ आंसर, ठीक है। चलो नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा दे रखा है, थर्ड नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, थर्ड नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो देखो, in which of the following compound the carbon mark, जिस कार्बन के ऊपर कार्बन के ऊपर मार्क लगा रखा है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज सबसे ज्यादा किसके ऊपर है, यही तो देखना है दोस्तों, धनात्मक आवेश किसके ऊपर है, ठीक है। तो देख लो इसकी अगर अपन बात करें तो मोर एटम वाला कौन है, Cl, तो Cl के ऊपर नेगेटिव आएगा और इसके ऊपर क्या आएगा दोस्तों, पॉजिटिव चार्ज, तो पॉजिटिव चार्ज इस पे ज्यादा रहेगा, क्यों, क्योंकि Cl का कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, माइनस आई है, ठीक है। तो यहाँ पॉजिटिव चार्ज ज्यादा रहेगा और अटैच एटम से फोर्थ कार्बन यानी कि थर्ड कार्बन के बाद में तो क्या मानते हैं, ऑलमोस्ट जीरो मानते हैं इंडक्टिव इफेक्ट, यानी कि तो यहाँ पे ये तो थर्ड हो गया, थर्ड हो गया तो इसके ऊपर क्या रहेगी दोस्तों, कम रहेगी, ठीक है। तो पॉजिटिव चार्ज कम रहेगा। यहाँ पे बात करें तो ये क्या है दोस्तों, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट दे रखा है, ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड दे रखा है, कार्ब धात्विक यौगिक दे रखा है। जब कार्बन डायरेक्ट किसी मेटल से अटैच हो तो उसे क्या बोलते हैं, ओएमसी, यानी कि मेटेलिक बॉन्ड। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या हो गया, यानी कि कार्बन और मेटल के बीच में जो बॉन्ड बन गया, कार्बन और मेटल, उसे ऐसे कंपाउंड को अपन क्या बोलते हैं, ओएमसी बोला जाता है, ठीक है।
तो यहाँ पे मेटल मेटल के बीच में जो बॉन्ड बनता है उसको अपन क्या बोलते हैं, मेटलिक बॉन्ड। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या है दोस्तों, इसके ऊपर नेगेटिव आएगा और इसके ऊपर पॉजिटिव आएगा। इसके ऊपर तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर जाएंगे तो हल्की फुल्की क्या होगी, इंक्रीज होगी, ना कि डिक्रीज, ठीक है। तो पॉजिटिव चार्ज तो आ ही नहीं सकता। यहाँ पे बात करें तो देखो इसके ऊपर पॉजिटिव, इसके ऊपर नेगेटिव, तो सबसे ज्यादा चार्ज इसी के ऊपर रहेगा। इसकी बात करें तो इसके ऊपर पॉजिटिव, इस पे नेगेटिव, इसके ऊपर इसकी अपेक्षा कम रहेगा। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, किससे आप आशा कर रहे हो कि धनात्मक आवेश रहे यानी कि पॉजिटिव चार्ज ज्यादा रहे, तो थर्ड पर, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, फोर नंबर का सवाल, ठीक है। बेहद ही प्यारा सा सवाल है फोर नंबर का। क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है कि ये जो अपने को इंटरमीडिएट दे रखा है, ठीक है, उसका कौन सा कार्बोकैटायन बनेगा, कार्बोकैटायन बनेगा, कार्बएनायन बनेगा, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन स्नेही योगात्मक अभिक्रिया देता है। आपको पता है एल्कीन और अल्काइन दोस्तों कौन सी रिएक्शन शो करती हैं, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करती हैं। और इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन शो करेगी तो किसका फॉर्मेशन होता है, इंटरमीडिएट कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन होता है। जनरली अगर अपन बात करें तो यहाँ पे क्या है दोस्तों, अब आर दे रखा है और आर का कौन सा इफेक्ट होता है दोस्तों, प्लस आई, और प्लस वाला तो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन देगा, देगा तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर आएगी, इधर आएगी तो इसके ऊपर अटैक करेगी, यानी कि ये न्यूक्लियोफाइल का काम कर रहा है और ये इलेक्ट्रोफाइल का काम कर रहा है। तो यहाँ पे R is equal to अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, सी एस थ्री दे रखा है, तो सी एस थ्री लगा लो। H positive अपने को दे दिया दोस्तों, तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर देगा, इधर देगा तो ये पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर आएगी, इधर आएगी, तो किसका फॉर्मेशन हो गया दोस्तों, C S three C H और सी एस थ्री, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज क्या मिला है दोस्तों, टू डिग्री कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो गया, टू डिग्री कार्ब धनायन का फॉर्मेशन हो गया दोस्तों। तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, फर्स्ट। बिल्कुल आसान पेपर है दोस्तों, बिल्कुल आसान आपने किया, आपको पता चल गया होगा, ठीक है। एनसीईआरटी बेस्ड सवाल है दोस्तों, NEET में ऐसे ही सवाल आते हैं अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी, बिल्कुल एनसीईआरटी से उठाई हुई लाइनें हैं दोस्तों। Which of the following group contain only electrophiles, कौन से हैं जो इलेक्ट्रोफाइल है, इलेक्ट्रोफाइल किसको बोलेंगे दोस्तों, या तो जिसका ऑक्टेट कंप्लीट ना हो यानी कि वेकेंट ऑर्बिटल रखता हो, या फिर जिसके पास क्या ना हो दोस्तों, एट इलेक्ट्रॉन कंप्लीट ना हो, ठीक है, या वेकेंट ऑर्बिटल हो। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो लोन पेयर है, लोन पेयर है तो उसे अपन क्या बोलेंगे दोस्तों, लुईस बेस बोलेंगे, यानी कि बेस है, न्यूक्लियोफाइल है, ये अपने बात इलेक्ट्रोफाइल की हो रही है, तो यहाँ पे भी क्या है, न्यूक्लियोफाइल। इसकी बात करें तो इसके पास वेकेंट ऑर्बिटल है, ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है दोस्तों, अनकम्प्लीट है, तो ये इलेक्ट्रोफाइल है, लेकिन सारे इलेक्ट्रोफाइल नहीं है। इसकी अगर अपन बात करें तो दोस्तों ये क्या है, A L C L three electrophile है, ठीक है, और एस ओ थ्री इलेक्ट्रोफाइल होता है दोस्तों, बेंजीन का सल्फोनेशन करवाते हैं तो एस ओ थ्री इलेक्ट्रोफाइल के रूप में यूज करवाते हैं। आर नेगेटिव कैसा हो गया दोस्तों, न्यूक्लियोफाइल हो गया, इसका मतलब इलेक्ट्रोफाइल की बात हो रही थी, ये भी गलत हो गया। NO2 positive की बात करें तो ये कैसा है दोस्तों, इलेक्ट्रोफाइल है। NO2 positive nitration करवाते हैं बेंजीन का, तो आपको पता है दोस्तों ये एक तरफा मोहब्बत वाला बॉन्ड नाइट्रोजन रखता है, ठीक है, NO2 group.
यानी कि कोऑर्डिनेट बॉन्ड। अब इसके पास नाइट्रोजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन है दोस्तों, छह इलेक्ट्रॉन है, और छह इलेक्ट्रॉन है तो ये कैसा होगा दोस्तों, इलेक्ट्रोफाइल होगा। सी एस थ्री कैसा है, इलेक्ट्रोफाइल है, और C S three C O acyl group भी क्या है दोस्तों, इलेक्ट्रोफाइल है, ठीक है, ये भी इलेक्ट्रोफाइल है। इसका मतलब ये तीनों के तीनों क्या है दोस्तों, इलेक्ट्रोफाइल है। यहाँ पे बात करें तो कार्बन पे नेगेटिव चार्ज आ गया, इसका मतलब न्यूक्लियोफाइल आ गया, तो ये भी अपना ऑप्शन नहीं हो सकता। इसका मतलब कौन सा ऑप्शन, थर्ड ऑप्शन राइट, ठीक है। चलो नेक्स्ट सवाल की ओर बात करें तो कौन सा दे रखा है, सिक्स नंबर सवाल। सिक्स नंबर सवाल में अपने से क्या पूछा गया है दोस्तों, नाभिक स्नेही पूछा गया है। न्यूक्लियोफाइल क्या होता है दोस्तों, न्यूक्लियोफाइल किसको बोलते हैं, जो लोन पेयर डोनेट कर सके, ऐसा ऐसा एटम जिसके ऊपर क्या हो भला, ऐसा ग्रुप जिसके ऊपर या तो नेगेटिव चार्ज हो या लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो और वो किसी को लुटा सके, यानी कि किसी को डोनेट कर सके, उसे अपन क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन रिच फैमिली होनी चाहिए, ठीक है। तो उसे अपन क्या बोलते हैं दोस्तों, न्यूक्लियोफाइल बोलते हैं, यानी कि धनी लोग। A a pair of electron to donate, जो डोनेट कर सकता है, यानी कि दान करने वाले, करने के लिए इलेक्ट्रॉनों का एक युग्म होना चाहिए, उसे अपन क्या बोलते हैं, नाभिक स्नेही बोलेंगे। पॉजिटिव चार्ज आ गया दोस्तों तो वो तो क्या हो गया, वो लोन पेयर डोनेट नहीं कर सकता किसी को, यानी कि पॉजिटिव चार्ज किसी के ऊपर लगा दिया, जैसे मान लो सी एस थ्री के ऊपर पॉजिटिव चार्ज लगा दिया तो क्या ये डोनेट कर सकता है, नहीं, बेचारा खुद ही घाटा सहन कर रहा है, ठीक है। और यहाँ पे एन एस थ्री पॉजिटिव लगा, एन एस फोर पॉजिटिव लगा दिया तो क्या अब ये डोनेट कर सकता है, ना ये डोनेट कर सकता, ना किसी से ले सकता है, इसका मतलब ये तो कुछ नहीं है। इलेक्ट्रॉन डिफिशियंट स्पीसीज का मतलब क्या हो गया दोस्तों, जिसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी हो, तो कमी वाला कैसे डोनेट कर सकता है, वो न्यूक्लियोफाइल हो सकता है, ये तो इलेक्ट्रॉन्स नहीं होगा। कार्बोकेटाइन, कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया तो ये तो इलेक्ट्रोफाइल हो गया, इसका मतलब न्यूक्लियोफाइल की बात हुई थी जो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर सके, ठीक है। नेक्स्ट कहानी की बात करें तो क्या दे रखा है, सेवन नंबर सवाल, बिल्कुल प्यारा सा सवाल है दोस्तों, एनसीईआरटी का इंटरमीडिएट्स दे रखे हैं, इन दोनों को आपस में क्या करना है दोस्तों, मिलाना है तो मिला दो। फ्री रेडिकल यानी कि कार्बन के ऊपर क्या आ जाए दोस्तों, अनपेड इलेक्ट्रॉन आ जाए, उसे अपन क्या बोलते हैं, फ्री रेडिकल। फ्री रेडिकल में अगर एग्जांपल ले लें तो सी एस थ्री रेडिकल, ठीक है। सी एस थ्री रेडिकल ने कितने बॉन्ड बना रखे हैं दोस्तों, तीन सिग्मा बॉन्ड है, इसका मतलब कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होगा दोस्तों, एस पी टू होगा, और एस पी टू होगा तो स्ट्रक्चर कैसी रहेगी, ट्राइगोनल प्लेनर रहेगी, ठीक है, ट्राइगोनल प्लेनर। इसका मतलब इसको किसके साथ मिलाएंगे, सी के साथ मिलाएंगे, यानी कि त्रिकोणीय समतलीय रहेगी। दूसरा कार्ब एनायन है, यानी कि कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज, मान लो कोई एग्जांपल ले लिया सी एस थ्री के ऊपर नेगेटिव चार्ज, देखो इसकी शक्ल कैसी है दोस्तों, अमोनिया जैसी है, यानी कि अमोनिया आपको याद है एन एस थ्री के ऊपर क्या होता है दोस्तों, यानी कि नाइट्रोजन पे लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। अमोनिया वही है दोस्तों जिसको सूंघने पर आंखों में आंसू आ जाते हैं और ज्यादा सूंघने पर घर वालों की आंखों में आंसू आ जाते हैं, क्योंकि ये सफोकेटिंग फैमिली का है, ठीक है। तो सी एस थ्री नेगेटिव की बात करें तो दोस्तों सेम स्ट्रक्चर वैसी हो गई, इसके पास क्या है, हाइड्रोजन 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 और लोन पेयर यानी कि नेगेटिव चार्ज। कौन सा हाइब्रिडाइजेशन, S P three. S P three होती कैसी स्ट्रक्चर होगी, पिरामिडल यानी कि डिस्टर्ब ऑक्टाहेड्रल।
और फिर अगर अपन बात करें तो carb anion, car, carbonium ion, carbonium ion का मतलब क्या हो गया दोस्तों, सी एस थ्री ऊपर पॉजिटिव चार्ज, यानी कि कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, उसको क्या बोलते हैं, कार्बोकेटाइन या फिर कार्बोनियम आयन। आयन ईएम लगा देते हैं लास्ट में जिसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो इसकी भी स्ट्रक्चर कैसी हो गई, sp2 hybrid हो गया, और sp2 hybrid होते ही कैसी स्ट्रक्चर हो गई साहब, ट्राइगोनल प्लेनर स्ट्रक्चर हो गई। तो इसका मतलब दो लोगों का ट्राइगोनल प्लेनर स्ट्रक्चर है और एक की कैसी है, पिरामिडल स्ट्रक्चर है। तो आप मिला दो दोस्तों, इसको इसके साथ मिलाओगे, कार्बेनाइन को पिरामिडल के साथ मिलाओगे और इसको वापस इसके साथ मिलाओगे तो लीनियर रेखा मैंने तुझे पहली बार देखा, देखते ही समझ गया, तो भोली भाली सीधी सादी, इसमें से कोई स्ट्रक्चर ऐसी नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब बी नहीं आएगा अपने, क्या आंसर आ जाएगा दोस्तों, C B C, C B C. देख लो दोस्तों, C C A B, sorry C A C, C A C किसमें है दोस्तों, सी ए सी इसमें है, सी ए सी किसमें है दोस्तों, यानी कि बी कोई स्ट्रक्चर वाला नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है अपने को, एट नंबर सवाल। देखिएगा दोस्तों, आठ नंबर सवाल क्या कहता है, ये कह रहा है कि वही कॉलम मैचिंग का सवाल है, मिला दीजिए दोस्तों। आजकल कॉलम मैचिंग के सवाल NEET में आने लगे हैं, इसलिए अपने कॉलम मैचिंग के सवाल बनाए हैं दोस्तों। आपने देखा 2021 का पेपर बहुत ही प्यारा पेपर था, ठीक है, बिल्कुल आसान सा पेपर था, वैसे ही उसी की तरह पे बनाया गया है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो देखो क्या दे रखा है दोस्तों, सी एफ थ्री दे दिया, कौन सा इफेक्ट होता है, माइनस आई इफेक्ट होता है, ठीक है। और माइनस वाले क्या करते हैं, कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी को डिक्रीज करते हैं। तो ये वन डिग्री कार्बन कार्बोकेटाइन है या टू डिग्री है, वन डिग्री है, इसका मतलब इन दोनों में से ऑप्शन में से कोई नहीं हो सकता। फिर ये क्या कर रहा है दोस्तों, destabilize due to inductive effect, yes, इसके साथ में क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। क्यों? क्योंकि ये माइनस आई वाला है और माइनस आई वाले क्या करते हैं, कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी को डिक्रीज करते हैं, प्लस वाले इंक्रीज करते हैं। स्टेबल ड्यू टू रेजोनेंस, इसमें कॉन्जुगेशन नहीं है दोस्तों। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो देखो कैसा है, वन डिग्री ये फिर आ गया, और इसको भी क्या मिल गई दोस्तों, बीवी मिल गई, यानी कि रेजोनेंस हो गया। रेजोनेंस किसमें है दोस्तों, ये सेकेंडरी नहीं है, टर्सरी नहीं है, डिस्टेबलाइज्ड नहीं हो रहा दोस्तों, स्टेबल हो रहा है ड्यू टू रेजोनेंस, इसका मतलब इसके साथ में क्या मिला दोगे, डी। फिर देखिए दोस्तों ये कार्बोकेटाइन कौन सा है, टू डिग्री है, टू डिग्री है, इसका मतलब क्या आ जाएगा दोस्तों, ए आंसर आ जाएगा। और इसकी अगर अपन बात करें तो टर्सरी वाला कौन सा है दोस्तों, बी आ जाएगा। तो कौन सा आंसर हो गया, सी डी ए और बी। देख लो दोस्तों, सी डी ए और बी, सी डी सी किसमें है दोस्तों, इन दोनों में सी है, इसका मतलब सी डी ए और बी। कौन सा आंसर मिला अपने को, थर्ड आंसर आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलो इसी कहानी की बात करें तो नेक्स्ट कहानी क्या कहती है, नाइन नंबर सवाल। नाइन नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या कह रहा है दोस्तों, इलेक्ट्रोफिलिक रीजेंट की बात हो रही है। इलेक्ट्रोफिलिक रीजेंट, इलेक्ट्रोफिलिक रीजेंट यानी कि इलेक्ट्रॉन स्नेही अभिकर्मक कौन सा है दोस्तों। अब इलेक्ट्रॉन स्नेही, इलेक्ट्रॉनों से स्नेह करने वाला, इलेक्ट्रॉनों से प्यार करने वाला कौन हो सकता है दोस्तों, जिसके को इलेक्ट्रॉन की चाहत हो, इलेक्ट्रॉन की तरफ भागने वाला हो, तो कौन भाग सकता है? रिच स्पीसीज भाग सकती है जिसके पास इलेक्ट्रॉन पहले से ही है। ना ना ना, वो तो कैसा हो गया, न्यूक्लियोफाइल हो गया, वो नाभिक की तरफ भागेगा यानी कि पॉजिटिव की तरफ भागेगा। यहाँ पे लुईस बेस, ठीक है, इलेक्ट्रोफिलिक लुईस बेस हो सकते हैं, नहीं, लुईस बेस का मतलब जो ऐसी स्पीसीज जो lone pair of electron donate करने की कैपेसिटी रखती है वो क्या है दोस्तों, लुईस बेस है। Electron deficient species, yes, electron deficient species electrons नहीं होंगी, जिसके पास इलेक्ट्रॉनों की कमी है वही क्या होगा दोस्तों, इलेक्ट्रोफिलिक रीजेंट होगा। नेगेटिव चार्ज स्पीसीज तो क्या हो गई दोस्तों, न्यूक्लियोफाइल हो गई, ठीक है। इसका मतलब ये, ये और ये तीनों क्या है दोस्तों, न्यूक्लियोफाइल के करेक्टर हैं। इसका मतलब अपना कौन सा आंसर आ जाएगा, इलेक्ट्रोफाइल का कौन सा, थर्ड, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो दोस्तों क्या दे रखा है, टेन नंबर सवाल क्या कह रहा है, टेन नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी पूछी गई है, जिसमें जितना ज्यादा रेजोनेंस होगा उसकी स्टेबिलिटी दोस्तों उतनी क्या मिलेगी, ज्यादा मिलेगी। तो देख लो सबसे ज्यादा कॉन्जुगेशन किसमें है, देखो बेंजाइलिक कार्बोकैटायन दे रखा है, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है, इसमें रेजोनेंस है, इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन है, इसमें ये माइनस आई का काम करेगा। इसमें देख लो दोस्तों क्या है, अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं दोस्तों, दो है, सी टू एच फाइव लिखा है, C S three C H two C H two लिखेंगे अपन, यानी कि ये लिखेंगे C S three C H two C H two positive charge. इसका मतलब इसके पास अल्फा हाइड्रोजन दो है, इसके पास भी अल्फा हाइड्रोजन दो है, लेकिन इसके पास पीएच किसका काम करेगी, यानी कि फिनाइल ग्रुप माइनस आई का काम करेगा, और ये सी एस थ्री किसका काम करेगा, प्लस आई का काम करेगा, ठीक है। तो सबसे ज्यादा स्टेबल किसमें है, जिसमें रेजोनेंस है। रेजोनेंस किसमें है दोस्तों, benzylic carbocation is more stable than others, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, ग्यारह नंबर सवाल क्या कहता है दोस्तों, ग्यारह नंबर सवाल, in the flowing carbocation H and C S three, इनमें से कोई भी most likely migrate to positive charge, यानी कि जिससे मोस्ट स्टेबल कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो जाए। ये रीअरेंजमेंट का बेहद ही प्यारा सा सवाल है दोस्तों कि कौन जल्दी माइग्रेट होगा, धनावेशित कार्बन में पुनर्विन्यासित करने के लिए सबसे अधिक संभावना किसकी है। ये कौन सा कार्बोकैटायन है दोस्तों, दो डिग्री है। अगर ये H migrate करवा देते हो तो थ्री डिग्री कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो जाएगा, और ये अगर करवा देते हो तो क्या है, दो ही पॉसिबिलिटी है दोस्तों, या तो आप ये वाला दो नंबर वाला H migrate करवाइए या फिर चार नंबर वाला, बस और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। क्यों? क्योंकि वन टू शिफ्टिंग होती है, उसका पड़ोसी ही क्या कर सकता है, माइग्रेट कर सकता है, पड़ोसी का पड़ोसी माइग्रेट नहीं कर सकता, यानी पड़ोसी के पड़ोसी से इसको कोई मतलब नहीं है, पड़ोसी से बहुत मतलब है। इसका मतलब या तो ये H migrate करे या फिर ये H migrate करे, दो ही संभावना बनती है। तो अगर ये H migrate कर देता है तो कौन सा कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, थ्री डिग्री का फॉर्मेशन हो जाएगा। अगर ये H migrate करता है तो दोस्तों क्या बनेगा, टू डिग्री का टू डिग्री रहेगा, लेकिन एक फायदा हो जाएगा, इसको क्या मिल जाएगी दोस्तों, बीवी मिल जाएगी, जो बहुत फायदे का सौदा है। तो इसका मतलब कौन सा माइग्रेट करेगा दोस्तों, ये माइग्रेट करने के बाद में क्या हो जाएगा दोस्तों, ये बनेगा अपने पास, यानी कि OH, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज, यहाँ पे क्या आ जाएगा CH2, इधर CH3, CH3 और H है, ठीक है, एक H है ना। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो टू डिग्री मिला है, लेकिन क्या हो गया दोस्तों, बैक बॉन्डिंग हो गई, ठीक है। क्या मिल गई आपको? बैक बॉन्डिंग, यानी कि पश्च बंधन मिल गया, यानी कि रेजोनेंस हो गया, और resonance is more stable than hyper conjugation. तो इसलिए अपने को कौन सा माइग्रेट करेगा? फोर नंबर का हाइड्रोजन माइग्रेट करेगा, तो फोर कार्बन का हाइड्रोजन माइग्रेट करेगा। यही अपना क्या हो गया दोस्तों? आंसर। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है दोस्तों? बारह नंबर सवाल क्या कह रहा है? जो अपने को कार्बेनाइन दे रखे हैं उसमें से लीस्ट स्टेबल कौन सा है दोस्तों? जिसकी ईएन ज्यादा होगी, अगर उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आ रहा है तो उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, यानी कि एस करेक्टर इंक्रीज होंगे तो ईएन इंक्रीज होगी, ईएन इंक्रीज होगी तो कंजूसी भी क्या हो जाएगी दोस्तों? इंक्रीज हो जाएगी, यानी कि कंजूसी बढ़ेगी, ठीक है, और स्टेबिलिटी भी बढ़ेगी। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है? प्लस आई वाला। यहाँ पे बात करें तो तीन तीन प्लस आई वाले, एक नन्ही सी जान पर दोस्तों क्या लगा रखे हैं? तीन तीन सी एस थ्री लगा रखे हैं। और तीन तीन सी एस थ्री लगाने का मतलब है कि कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी क्या हो रही है दोस्तों? पताल में जा रही है। क्यों? क्योंकि प्लस वाले कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी को डिक्रीज करेंगे, माइनस वाले इंक्रीज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ प्लस आई जितना ज्यादा है तो उसकी स्टेबिलिटी उतनी ही कम हो गई, ठीक है। यहाँ पे इसकी स्टेबिलिटी है दोस्तों, क्यों? क्योंकि इन दोनों में से अगर अपन बात करें तो ये वन डिग्री है और ये थ्री डिग्री है और ये सुपर वन डिग्री है, और ये क्या है दोस्तों? मोर ई एन एटम वाला है, इसका मतलब ये नेगेटिव चार्ज को पचा सकता है। तो सबसे लीस्ट स्टेबल कौन सा मिल गया? सेकंड मिल गया। प्लस वाले क्या करेंगे? कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी को डिक्रीज करेंगे, ठीक। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो कौन सा दे दिया दोस्तों? थर्टीन नंबर सवाल अपने को क्या कह रहा है दोस्तों? होमोलाइटिक क्लीवेज करवाना है, होमोलाइटिक फ्यूजन करवाना है दोस्तों। होमोलाइटिक फ्यूजन की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों? C S three, C H two और बी आर दे रखा है, यही दे रखा है अपने को, ठीक है। अब जैसे ही अपन होमोलाइटिक क्लीवेज करवाएंगे दोस्तों लाइट की प्रेजेंस में, तो क्या बन जाएगा अपने पास? C S three, C H two unpaired electron और बी आर के पास भी क्या आएगा? Unpaired electron. तो देख लो अनपेड अनपेड किसके पास है दोस्तों? पहले के पास ही अनपेड है, इसमें पॉजिटिव और अनपेड हो गया, ये ऐसा पॉसिबल नहीं है। पॉजिटिव नेगेटिव क्या होता है दोस्तों? अगर पॉजिटिव और नेगेटिव आ रहा है इसका मतलब हेट्रोलाइटिक क्लीवेज करवाए, अपने से पूछ के आ रहा है होमोलाइटिक, यानी कि दोनों एक दूसरे के इलेक्ट्रॉन लेकर अपनी सहमति के साथ दोनों अलग अलग हो रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब किसी प्रकार की कोई बेईमानी नहीं हो रही है, इसको आप बेवफा नहीं कह सकते। बेवफा किसको बोलते हैं? जब हेट्रोलाइटिक क्लीवेज होता है तब ये अपने इलेक्ट्रॉन लेकर क्या हो जाता दोस्तों? भाग जाता, तब कहते कि जा बेवफा जा, तब बी आर नेगेटिव आता और कार्बन के ऊपर क्या आता? पॉजिटिव आता, ठीक है। तब ये अपने पास ये बनता, ठीक है, यानी कि ये बनता, ठीक है। लेकिन अपने से क्या पूछा है? होमोलाइटिक पूछा है, तो होमोलाइटिक केवल क्या है दोस्तों? अपनी सहमति के कारण दोनों अलग अलग हो रहे हैं, तो अनपेड अनपेड आएगा दोनों पे। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है दोस्तों? फोर्टीन नंबर सवाल क्या कह रहा है?
सवाल 14 ये कह रहा है कि निम्न में से कौन सा यानी कि नॉन बेंजीनोइड पूछा गया है दोस्तों, नॉन बेंजीनोइड एरोमेटिक कंपाउंड क्या दे रखा है? ट्रोपोलोन। ट्रोपोलोन दोस्तों एरोमेटिक का ही है, साथ वाली रिंग हो, साथ वाली रिंग का मतलब क्या है? सेवन मेंबर रिंग हो और यहाँ पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन हो, ठीक है। और एक अपने को क्या दे रखी है? एनिलीन दे रखी है। एनिलीन क्या है दोस्तों? बेंजीन कंटेनिंग एरोमेटिक है ये, ठीक है, ये बेंजीनोइड है, ये नॉन बेंजीनोइड नहीं है, ये नॉन बेंजीनोइड है। फिर अगर अपन बात करें तो बेंजोइक एसिड, बेंजोइक एसिड में भी बेंजीन आ गई दोस्तों। और नेफ्थलीन, नेफ्थलीन में क्या आ गई दोस्तों? दो दो बेंजीन आ गई, एक नहीं रे, दो दो बेंजीन आ गई, इसका मतलब ये भी बेंजीनोइड है, ये नॉन बेंजीनोइड है दोस्तों। अगर सीओ यानी कि carbon double bond oxygen, CO के पाई इलेक्ट्रॉन अगर ऑक्सीजन पर शिफ्टिंग कर दें और कंपाउंड अगर एरोमेटिक में कन्वर्ट हो जाए तो उसे अपन क्या बोलते हैं? क्वासी एरोमेटिक बोला जाता है दोस्तों। इस पे आ जाएगा नेगेटिव और इस पे क्या आ जाएगा? Positive charge. अब देखो ये क्या है? सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है और सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है तो ये क्या मिलेगी दोस्तों? एरोमेटिक मिलेगी। इसका मतलब नॉन बेंजीनोइड ये ट्रोपोलोन है, ठीक है। क्या होना चाहिए? साइक्लिक होना चाहिए, प्लेनर होना चाहिए, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन होना चाहिए, four n plus two pi electron को फॉलो करना चाहिए, वही क्या है दोस्तों? एरोमेटिक है, ठीक है। चलो कौन सा आंसर? First answer. Next की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है? फिफ्टीन नंबर सवाल क्या पूछा गया है दोस्तों? ये पूछा गया है ओनली sp3 hybridization किसमें है दोस्तों? अगर अपने यहाँ पे बात करें तो बेंजीन दे रखी है और बेंजीन में ओनली sp2 hybrid होता है और इसमें क्या दे रखा है? C2H2 का मतलब क्या हो गया? एसिटिलीन यानी कि sp hybridization. और इसकी बात करें तो कैसा है? sp3, तो ओनली sp3 hybridization. इसमें क्या है दोस्तों? sp3 भी है और sp2 भी है, तो दोनों ही है। तो अपने से क्या पूछा है? ओनली sp3 पूछा है, तो sp3 only किसमें है दोस्तों? आर में है। रेजोनेंस किसमें है दोस्तों? रेजोनेंस आपको पता है कि रेजोनेंस ये हाइपर कॉन्जुगेशन है दोस्तों, अल्फा हाइड्रोजन यानी कि हाइपर कॉन्जुगेशन, और इसमें बेंजीन पता नहीं ये कौन सा नशा करती है जो सबसे ज्यादा स्टेबल है दोस्तों। इसको किसका नशा है? इसी कोई तो है रेजोनेंस का नक्शा। इसका मतलब क्या आ जाएगा दोस्तों? पी आ जाएगा। फिर ट्रिपल बॉन्ड किसमें पाया जाता है दोस्तों? एसिटिलीन में, यानी कि कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कार्बन, तो यही है एसिटिलीन। एसिटिलीन क्या है दोस्तों? क्यू है। हाइपर कॉन्जुगेशन किसमें है दोस्तों? सनम में, यानी कि एस में है। तो देख लो hyper conjugation alpha hydrogen involving होता है, यानी कि सी एच अल्फा हाइड्रोजन होना चाहिए, ठीक है, वही इन्वॉल्व करता है। तो कौन सा आ जाएगा? R P Q S, R P Q S, R P Q S, ये आ जाएगा दोस्तों। कौन सा आंसर मिल गया अपने को? फोर्थ, ठीक है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है अपने को? सोलह नंबर सवाल। क्या कहता है दोस्तों सोलह नंबर सवाल? हाइपर कॉन्जुगेशन पॉसिबल है, हाइपर कॉन्जुगेशन की बात हो रही है, तो हाइपर कॉन्जुगेशन किसमें होता है दोस्तों? यानी कि क्या होना चाहिए? सिग्मा बॉन्ड के अल्टरनेट में, सिग्मा बॉन्ड कौन सा? C H sigma bond. Sigma bond के अल्टरनेट में क्या होना चाहिए दोस्तों? पाई बॉन्ड होना चाहिए। सिग्मा बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या होना चाहिए दोस्तों? पॉजिटिव चार्ज होना चाहिए। सिग्मा बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या होना चाहिए दोस्तों?
अनपेड इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। यानी कि ये तो किसमें होगा, एन एल्कीन, एल्कीन्स में होगा। इसकी बात करें तो ये किसमें होगा दोस्तों, कार्बोकैटायन में होगा, कार्बोकैटायन में होगा। और इसकी बात करें तो दोस्तों किसमें होगा, फ्री रेडिकल में होगा, फ्री रेडिकल। ठीक है, तो इसका मतलब कौन कौन है, कार्बेनाइन में पॉसिबल नहीं है, ऑक्टेट कंप्लीट है। इसमें क्या है दोस्तों, इसमें पॉसिबल है, क्यों, क्योंकि हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगा, डबल बॉन्ड का ठीक पड़ोसी कार्बन क्या होता है, अल्फा हाइड्रोजन, देख लो भले ही टोलुइन है। यहाँ पे बात करें तो इसमें पॉसिबल नहीं है, डबल बॉन्ड दे रखा है, अल्फा हाइड्रोजन नहीं है। इसकी बात करें तो इसके पास भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है दोस्तों, इस कार्बन पर तीन तीन सी एस थ्री लगे हैं, अल्फा कार्बन है बट अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, तो कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकंड। ठीक है, तो ओनली ऑन सेकंड में पॉसिबल है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है दोस्तों, 17 नंबर सवाल। देखिएगा 17 नंबर सवाल दोस्तों क्या कह रहा है, हाईएस्ट इंडक्टिव इफेक्ट पूछा गया है। ठीक है, अब आपको पता है कि इंडक्टिव इफेक्ट की अगर अपन बात करें तो डेवलपमेंट ऑफ पार्शियली पॉजिटिव और partially negative charge on carbon chain, यानी कि आंशिक धनावेश और आंशिक ऋणावेश उत्पन्न कर देता है कार्बन चेन पे, वही तो इफेक्ट क्या है दोस्तों, इंडक्टिव इफेक्ट है। अब अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, एल्काइल पार्ट दे रखा है, और एल्काइल पार्ट की अगर अपन बात करें तो plus I effect directly proportional है। जनरली इसका कौन सा इफेक्ट होता है, प्लस आई इफेक्ट होता है। तो प्लस आई इफेक्ट की अगर अपन बात करें तो क्या होता है, नंबर ऑफ कार्बन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ठीक है, और अगर अपने को नंबर ऑफ कार्बन सेम दे रखे हो तो साइड चेन जितनी ज्यादा होंगी इसका मतलब उसका प्लस आई इफेक्ट क्या है दोस्तों, ज्यादा। तो सबसे ज्यादा प्लस आई इफेक्ट किसका होगा दोस्तों, 3 डिग्री का, यानी कि 3 डिग्री का, उसके बाद में किसका नंबर आता है, 2 डिग्री का, उसके बाद में 1 डिग्री का, सी एस थ्री का, उसके बाद में किसका नंबर आता है, टी, डी और एच का, यही होता है। चलो तो कौन सा आंसर आ जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, ये अपने को दे रखा है 18 नंबर सवाल, decreasing order of basic strength पूछा गया है। अब बेसिक स्ट्रेंथ के लिए अगर अपन बात करें तो एक छोटा सा ऑर्डर है, सबसे ज्यादा किसकी होती है, ग्वाइनोडीन की। अगर आपको दे रखा हो N S two carbon double bond N H और यहाँ पे एन एस टू, इसका सबसे ज्यादा क्या होता है दोस्तों, बेसिक स्ट्रेंथ होता है। ठीक है, क्यों, क्योंकि ये प्लस एम का काम करेगा, ये भी प्लस एम का काम करेगा। ठीक है, और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या आ गई दोस्तों, सबसे ज्यादा हो गई, इसका मतलब ये डोनेटिंग नेचर सबसे ज्यादा मिलेगी। उसके बाद में अपन क्या देखते हैं दोस्तों कि प्लस आई वाले इंक्रीज करेंगे, माइनस आई वाले डिक्रीज करते हैं। ठीक है, उसके बाद में अपन क्या देखते हैं दोस्तों, ई एन, ई एन जिसकी ज्यादा है इसका मतलब ई एन डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कंजूसी के। ठीक है, ई एन जिसकी ज्यादा होगी इसका मतलब वो कंजूस होगा, कंजूस हो गया तो लोन पेयर डोनेट नहीं कर सकता। उसके बाद में क्या देखते हैं दोस्तों, लोन पेयर इन रेजोनेंस, अगर लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है तो उसी की बेसिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी दोस्तों, डिक्रीज हो जाएगी। उसके बाद में अगर अपन बात करें तो लोन पेयर इन एरोमेटिसिटी, अगर लोन पेयर एरोमेटिसिटी में पार्टिसिपेट करता है तो उसकी क्या होगी, बेसिक स्ट्रेंथ सबसे कम होगी। तो देख लो दोस्तों किसमें लोन पेयर कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है।
यहाँ पे अगर अपन बात करें तो देखो लोन पेयर कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है, ओहो ये तो दो दो के साथ कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है। C six H five P H एक ही बात होती है दोस्तों, तो दो दो के साथ ये क्या है दोस्तों, प्लस आई वाला है। और यहाँ पे बात करें तो टू डिग्री है, टू डिग्री के पास क्या आ गया दोस्तों, प्लस आई वाले ज्यादा होते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब सबसे ज्यादा इसी की रहेगी, प्लस वाले इंक्रीज करेंगे माइनस वाले डिक्रीज करेंगे, तो सबसे ज्यादा फोर्थ की, उसके बाद में थर्ड की, उसके बाद में फर्स्ट की, उसके बाद में सेकंड की सबसे कम होगी दोस्तों। सेकंड सबसे लिस्ट बेस है, इसका मतलब क्या आ जाएगा चार तीन एक दो। देख लो दोस्तों कौन है, चार तीन एक दो, यानी कि कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, सेकंड आंसर। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को कौन सा दे रखा है दोस्तों, 19 नंबर सवाल क्या कह रहा है, stability of alkyl carb carbocation can be explain by. Carbocation यानी कि एल्काइल कार्बोधनायन के स्थायित्व को किसके द्वारा समझाया जा सकता है? अपन किससे एक्सप्लेन कर सकते हैं दोस्तों, इंडक्टिव इफेक्ट से कर सकते हैं, रेजोनेंस से कर सकते हैं, हाइपर कॉन्जुगेशन से कर सकते हैं। जनरली अपन क्या देखते हैं, inductive effect and hyper conjugation देखते हैं। तो इंडक्टिव इफेक्ट अकेले से नहीं कर सकते, हाइपर कॉन्जुगेशन अकेले से नहीं कर सकते, दोनों इफेक्ट लगते हैं, यानी कि जिसमें हाइपर कॉन्जुगेशन होगा उसके साथ इंडक्टिव इफेक्ट तो स्वाभाविक सी बात है होगा। प्रेनिक प्रभाव तथा अति संयुग्मन दोनों से कर सकते हैं। इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट तो ओनली रिएक्शन के टाइम ही होता है दोस्तों, ये तो कैसा होता है, लिस्टेबल इफेक्ट होता है, यानी कि अस्थायी प्रभाव होता है, ठीक है, टेम्परेरी इफेक्ट होता है। तो इसका मतलब इससे अकेले से नहीं कर सकते, इस अकेले से नहीं कर सकते, इससे नहीं कर सकते, अपना आंसर कौन सा आ जाएगा, थर्ड, ठीक है, यही आंसर मिला। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है दोस्तों, 20 नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रहा है, 20। ये अपने जो एल्कीन दे रखी हैं दोस्तों, कौन सी ऐसी हैं जिसमें number of hyper conjugation form ज्यादा मिलेगी, यानी कि जिसके पास नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन सबसे ज्यादा है। इसके पास शो ही नहीं कर सकता क्योंकि जीरो है। इसके पास बात करें तो कितने हैं, अल्फा हाइड्रोजन तीन है। इसके पास की बात करें तो अल्फा हाइड्रोजन दो है। इसके पास की बात करें तो अल्फा डबल बॉन्ड का ठीक पड़ोसी कार्बन क्या होता है दोस्तों, अल्फा कार्बन होता है, उससे अटैच हाइड्रोजन क्या होता है, अल्फा हाइड्रोजन। तो किसके पास सबसे ज्यादा है दोस्तों, सेकंड के पास ज्यादा है, तो सेकंड अपना क्या आ जाएगा आंसर। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, 21 नंबर सवाल। 21 नंबर सवाल क्या कह रहा है, arrange the following carbanion in order of their decreasing stability. Stability यानी कि कार्ब एनायन को उनके स्थायित्व के घटते हुए क्रम में व्यवस्थित कीजिए। कार्ब एनायन की स्टेबिलिटी की अगर अपन बात करें दोस्तों तो एक ऑर्डर में सेट कर सकते हैं अपन कि negative charge, negative charge in aromatic, basic strength का जो अभी थोड़ी देर पहले अपने पिछले सवाल में ऑर्डर लिखा था उसी के अकॉर्डिंग कर सकते हो दोस्तों, कार्ब एनायन का कोई सवाल गलत नहीं होगा। नेगेटिव चार्ज के पार्टिसिपेट करने से अगर एरोमेटिक हो रहा है तो उसकी स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा। उसके बाद में देखना है कि नेगेटिव चार्ज इन रेजोनेंस, अगर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है तो। उसके बाद में अपन क्या देखते हैं कि नेगेटिव चार्ज, ठीक है, रेजोनेंस, उसके बाद में ईएन देखा जाता है। उसके बाद में ये देखा जाता है कि माइनस आई वाले इंक्रीज करेंगे और प्लस आई वाले क्या कर देंगे दोस्तों, डिक्रीज कर देंगे, ठीक है। अब देख लो ईएन आपको पता है दोस्तों किसकी ज्यादा होगी, जिसमें एस करेक्टर ज्यादा होंगे उसकी ईएन ज्यादा होगी। तो यहाँ पे बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, एस प्लस आई दे रखा है और इसकी ई एन क्या है, एस पी हाइब्रिडाइजेशन है, इसका मतलब सवा तीन है, यानी कि ट्रिपल बॉन्ड आता है तो इसका मतलब उस कार्बन की ई एन कितनी होती है, 3.25 होती है। डबल बॉन्ड आते ही पौने तीन हो जाती है, यानी 2.75, और सिंगल बॉन्ड की आपको पता है 2.5 होती है, ढाई होती है। तो इसका मतलब ये एसपी है, ये भी एसपी है, इन दोनों में से, और इसकी बात करें तो ये sp2 है और ये कौन सा है, sp3 है। तो सबसे ज्यादा किसकी स्टेबिलिटी ज्यादा रहेगी, sp की, ठीक है, और सबसे कम किसकी रहेगी, sp3 की। इन दोनों में से किसकी ज्यादा रहेगी, इसके ऊपर प्लस आई वाले आगे, और प्लस आई वाले क्या करते हैं, कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी को डिक्रीज करते हैं, तो इसका मतलब बी की सबसे ज्यादा, उसके बाद में ए और सी में से ए की, उसके बाद में सी और उसके बाद में डी, ठीक है, क्यों, क्योंकि ये मोर एटम पे है। तो क्या आ जाएगा, B A C D, B A C D, ठीक है, तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, थर्ड। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, 22 नंबर सवाल दे रखा है। देखिएगा दोस्तों 22 नंबर सवाल क्या कहता है, which of the following are correct, ठीक है, निम्न में से कौन सा सही है। तो निम्नलिखित में से सही कौन सा है, सही की अगर अपन बात करें तो देखो सी एस थ्री क्या दे रखा है, माइनस आई इफेक्ट है, क्यों, क्योंकि लोन पेयर इसके पास है, लेकिन lone pair sigma sigma positive charge आ गया तो कॉन्जुगेशन खत्म हो गया। क्या कह रहा है कि C S three is more stable than, अब ये देखो सी टू एच फाइव को क्या लिख दोगे, C H two C H three positive charge, ये लिखोगे C S three C H two C H two positive charge. अब इन दोनों में से स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा है, इसकी, लेकिन ये कह रहा है कि इज मोर स्टेबल देन, नहीं गलत है, यानी कि सी एस थ्री से इससे अधिक स्थायी है, गलत हो गया ये तो। यहाँ पे बात करें तो इज लेस स्टेबल देन, क्या ये 2 डिग्री वाला जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, 6 हैं दोस्तों, तो अल्फा हाइड्रोजन जितने ज्यादा होंगे इसका मतलब ये 2 डिग्री है और ये 1 डिग्री है, तो 2 डिग्री की स्टेबिलिटी क्या होती है ज्यादा। ये कह रहा है कि इज लेस स्टेबल देन, इससे क्या ये कम स्थायी है, ना रे नहीं गलत। ये क्या कह रहा है, इसमें रेजोनेंस है, इज मोर स्टेबल देन इससे, यस ये सही है, क्यों, क्योंकि इसमें रेजोनेंस है और इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन है, तो resonance is more dominate than hyper conjugation, ठीक है। इसमें क्या कह रहा है कि इज मोर स्टेबल देन, ना रे जिसकी ई एन ज्यादा होगी वो नेगेटिव चार्ज तो रख सकता है लेकिन पॉजिटिव चार्ज को बचा नहीं पाएगा, यानी कि घाटा सहन नहीं कर पाएगा, स्टेबिलिटी सबसे कम हो गई दोस्तों। तो सबसे ज्यादा कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी दोस्तों जब से देखना हो तो ए बी सी याद रखो, A for aromatic, B for back bonding, C for C P M, उसके बाद में क्या जाता है बेंजाइलिक, उसके बाद में 3 डिग्री 2 डिग्री 1 डिग्री की कहानी आती है, ठीक है। तो सबसे कौन सा सही हो गया दोस्तों, थर्ड। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को कौन सा दे रखा है, ट्वेंटी थर्ड नंबर सवाल, Which of the following, uh, CH bond has the lowest bond dissociation energy, यानी कि lowest bond dissociation energy, बंध वियोजन ऊर्जा का मान पूछा जा रहा है दोस्तों।
जिसका स्थायित्व ज्यादा होगा उसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का मान कम होगा। यानी कि क्या होता है दोस्तों, सी एच बॉन्ड अगर अपन बॉन्ड डिसोसिएशन करवाते हैं तो इसमें क्या बनता है, रेडिकल बनते हैं, और रेडिकल की स्टेबिलिटी की अगर अपन बात करें तो थ्री डिग्री का सबसे ज्यादा, उसके बाद में दो डिग्री, उसके बाद में एक डिग्री और उसके बाद में सुपर वन डिग्री। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया दोस्तों, आर सी एच टू और एच दे दिया मान लो, यहाँ पे टर्सरी दे दिया, तो टर्सरी की ये क्या दे रखा है दोस्तों, थ्री डिग्री दे रखा है, तो इसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का मान क्या रहेगा, सबसे कम रहेगा। क्या रहेगा, सबसे कम रहेगा। क्यों कम रहेगा दोस्तों, क्यों? क्योंकि ये थ्री डिग्री रेडिकल है और थ्री डिग्री रेडिकल आपको पता है दोस्तों क्या करता है, जल्दी स्टेबल होता है। क्यों? क्योंकि due to hyper conjugation no no alpha hydrogen मिलेंगे, स्थायित्व सबसे ज्यादा होगा। इसका मतलब कौन सा आंसर आ जाएगा अपने, इसी की बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी का मान कम है, और सबसे ज्यादा किसका मिलेगा, मीथेन का सबसे ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि C S three radical unstable है, हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं है बेचारे के पास, ठीक है। तो इसकी स्टेबिलिटी का ऑर्डर क्या रहेगा, थ्री डिग्री, उसके बाद में दो डिग्री, उसके बाद में वन डिग्री और उसके बाद में सी एच फोर आता है, ठीक है, या सी एच थ्री रेडिकल लगा दो, ठीक है। तो सबसे ज्यादा किसकी स्थायित्व हुआ, दो नंबर का, इसका मतलब लोवेस्ट यानी कि सबसे कम बंध वियोजन ऊर्जा का मान किसका हुआ, सेकंड का आंसर, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो बिल्कुल आसान सवाल दोस्तों एनसीईआरटी से उठाया हुआ कि सी एच का यानी कि hydrogen carbon hydrogen bond angle कितना होता है दोस्तों, एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट का होता है। बिल्कुल प्यारा सा है दोस्तों। H यहाँ पे टेट्राहेड्रल पोजीशन होती है इसकी, H और H, ये जो बॉन्ड एंगल होता है कितना होता है, एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट का होता है दोस्तों, एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट होता है दोस्तों। और बॉन्ड एंगल कितने होते हैं दोस्तों, छह होते हैं। कितने होते हैं, छह बॉन्ड एंगल होते हैं, एक, ठीक है, दो, तीन, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, ठीक है, तो टोटल कितने होते हैं, छह होते हैं, ठीक है। तो six bond angle, bond angle कितने हैं, बॉन्ड एंगल कितने हैं, छह होते हैं, ठीक है। तो वो भी सवाल आया हुआ है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो बॉन्ड एंगल है कितना, एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट का है, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, फर्स्ट। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, बेहद ही प्यारा सा सवाल, ये भी अपने एनसीईआरटी का सवाल है। Hybridization in C H three positive और C H three negative are respectively पूछा गया है दोस्तों। यहाँ पे सी एच थ्री का कौन सा हाइब्रिडाइजेशन होता है दोस्तों, एस पी टू, और इसका कौन सा होता है, एस पी थ्री, यही होता है। तो रिस्पेक्टिवली बताना है दोस्तों, पहले का एस पी दो और दूसरे का एस पी तीन। तो S P two, S P two, S P three, S P three, और यहाँ पे एस पी टू और एस पी थ्री आ जाएगा। यहाँ पे उल्टा दे रखा है दोस्तों, तो रिस्पेक्टिवली पूछा था, क्रमशः पूछा है, ठीक है। तो इसका मतलब किसका आएगा, इसका पहले आएगा, इसका बाद में आएगा, यानी कि ये एस पी दो है और ये कैसा है, एस पी थ्री है, ठीक है। चलो नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, 26 नंबर सवाल, बेहद प्यारा सा सवाल है दोस्तों, conjugated double bond in presence, ये भी अपनी एनसीईआरटी का सवाल है। देखो ब्यूटा वन टू डाइइन कॉन्जुगेशन यानी कि एल्कीन पोलीइन की अगर अपन बात करें, एल का डाइइन बोल दो या एल का पोलीइन बोल दो, ठीक है, मोर देन डबल बॉन्ड है पोलीइन हो गया, दो डबल बॉन्ड की बात कर लेते हैं। एल्काडाइइन तीन प्रकार की होती हैं, कौन कौन सी हैं दोस्तों, एक तो कॉन्जुगेटेड, एक क्या है क्यूमुलेटिव और एक क्या है दोस्तों आइसोलेटेड, ठीक है। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो कॉन्जुगेटेड किसको बोलते हैं, जिसमें पाई के अल्टरनेट में क्या हो दोस्तों, पाई बॉन्ड हो, पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या हो, पाई, यानी कि पाई सिग्मा पाई हो, तो उसे अपन क्या बोलते हैं, कॉन्जुगेटेड। और एक अगर अपने आ जाए डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड, ये कैसी आ जाए तो इसे अपन क्या बोलते हैं, एलीन, यानी कि क्यूमुलेटिव एलीन बोला जाता है। एलीन यानी कि ऐसी एल्कीन जिसमें क्या हो, लगातार डबल बॉन्ड हो, यानी कि क्यूमुलेटिव, क्यूमुलेटिव डाइइन दे दिया, ठीक है। तो इसमें क्या है, पाई पाई लगातार आ गया, इसका मतलब इसमें कॉन्जुगेशन नहीं है। यहाँ पे अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया दोस्तों, यहाँ ये बात हो गई कि एक होती है आइसोलेटेड, आइसोलेटेड यानी कि डबल बॉन्ड का दूर दूर तक आपस में कोई रिश्ता ना हो, यानी कि पाई सिग्मा सिग्मा दो बार आ गए, इसका मतलब ये क्या है, आइसोलेटेड। यानी कि एक तो क्या होती है दोस्तों संयुग्मी डाइइन, एक क्या होती है दोस्तों क्यूमुलेटिव, ठीक है, क्यूमुलेटिव, क्यूमुलेटिव को क्या बोला जाता है, संचयी डाइइन, और एक क्या होती है आइसोलेटेड यानी कि विलगित डाइइन। कौन सी, विलगित। अपने से क्या पूछा गया है दोस्तों, कॉन्जुगेटेड पूछा गया है, तो कॉन्जुगेटेड क्या ये कॉन्जुगेटेड है, अगर अपन वन टू थ्री फोर लगा दें तो वन टू थ्री फोर, ये फोर कार्बन हो गया दोस्तों, तो फोर कार्बन हो गया तो कंटिन्यूटी में है, इसका नाम क्या लिखोगे, वन टू ही तो लिखोगे, तो वन टू डाइइन, इसका मतलब ये कॉन्जुगेटेड नहीं हो सकते। ब्यूटा वन थ्री डाइन वन टू थ्री फोर, ये देख लो दोस्तों ब्यूटा वन थ्री डाइन, इसका मतलब ये क्या है दोस्तों, कॉन्जुगेटेड है। पेंटा वन फोर डाइन वन टू थ्री फोर फाइव, तो वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, इसका मतलब इसमें भी कॉन्जुगेशन नहीं है, तो कॉन्जुगेशन किसमें है दोस्तों, इसमें है। आपका कौन सा आंसर आ गया, बूटा सिंह बना दिया आपने सब। नेक्स्ट कहानी की बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है आपको, 27 नंबर सवाल। देखिएगा दोस्तों 27 नंबर सवाल, which one of the following order is correct regarding to inductive factor. Inductive factor यानी कि माइनस आई प्रभाव पूछ रहा है दोस्तों। माइनस आई प्रभाव सबसे ज्यादा किसका होता है दोस्तों, अपने को पता है, आप ऑर्डर चाहो तो लिख सकते हो, एन एफ थ्री पॉजिटिव का सबसे ज्यादा होता है। उसके बाद में अगर अपन बात करें तो किसका नंबर आता है, एन आर थ्री पॉजिटिव का। उसके बाद में किसका नंबर आता है, एस आर टू पॉजिटिव का। उसके बाद में कौन आता है दोस्तों, एन एस थ्री पॉजिटिव का।
उसके बाद में कौन आता है दोस्तों, सी एफ थ्री का, उसके बाद में कौन आता है दोस्तों, एन ओ टू का, ठीक है। उसके बाद में अगर अपन बात करें तो दोस्तों कौन आता है, सी एन का, उसके बाद में कौन आता है, एस ओ थ्री एच का, उसके बाद में कार्बोनिल कंपाउंड का नंबर आता है, उसके बाद में कार्बोक्सिलिक एसिड का नंबर आता है, फिर फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन का नंबर आता है। उसके बाद में अगर अपन बात करें तो कौन आता है दोस्तों, ओ आर का, उसके बाद में ओ एच का, उसके बाद में ट्रिपल बॉन्ड का, उसके बाद में एन एस टू का, उसके बाद में पी एच का, ठीक है, और उसके बाद में आपका क्या आता है दोस्तों, डबल बॉन्ड का। ये माइनस आई इफेक्ट का ऑर्डर है दोस्तों, ठीक है। तो माइनस आई इफेक्ट में अपने को क्या क्या दे रखा है दोस्तों, एक तो ये दे रखा है, एक अपने को क्या दे रखा है, फ्लोरीन दे रखा है, और एक अपने को क्या दे रखा है, ओ आर दे रखा है। देखो एन आर थ्री के बाद में कौन आ रहा है, फ्लोरीन, फ्लोरीन के बाद में क्या आ रहा है, ओ आर बहुत बाद में आ रहा है। तो देखो कौन सा करेक्ट ऑर्डर है, सबसे ज्यादा इसका, इसके बाद में नहीं हो सकता। एन आर थ्री पॉजिटिव, उसके बाद में फ्लोरीन और उसके बाद में ओ आर, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, थर्ड। यहाँ पे देखो फ्लोरीन का पहले दे दिया, एन आर थ्री पॉजिटिव का लास्ट में नहीं जा सकता, ठीक है। तो कौन सा आंसर हुआ, थर्ड आंसर हुआ। नेक्स्ट इसी गली में, कड़ी में आगे बात करें तो दोस्तों कौन सा हो गया, 28 नंबर सवाल। क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है कि the correct order, acidic order of the following. Acidic strength की अगर अपन बात करें तो दोस्तों आपको पता है माइनस वाले इंक्रीज करेंगे, प्लस वाले क्या कर देंगे, डिक्रीज, ठीक है। Electron withdrawing group acidic strength को इंक्रीज करते हैं, प्लस वाले डिक्रीज करते हैं, यानी कि एसिडिक स्ट्रेंथ किसको बोलते हैं, जितनी जल्दी एच भागेगा इसका मतलब उसी की तो क्या है, एसिडिक स्ट्रेंथ है, अम्लीय सामर्थ्य है, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस क्या दे रखा है, फिनोल दे रखा है, ओ सी एस थ्री का कौन सा इफेक्ट है, प्लस एम, यहाँ पे कार्बोक्स बेंजोइक एसिड दे रखा है, ये बेंजोइक एसिड दे रखा है, और यहाँ पे सी एस थ्री का कौन सा इफेक्ट है, प्लस एच है। हाइपर कॉन्जुगेशन शो करेगा ऑर्थो और पेरा पे, ठीक है, और मेटा पोजीशन पे ओनली इंडक्टिव इफेक्ट शो करता है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो कार्बोक्सिलिक एसिड तो ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड है कंपेयर टू फिनोल के, इसका मतलब सबसे ज्यादा थर्ड की, क्यों, क्योंकि इसके ऊपर प्लस वाला आ गया, उसके बाद में फोर्थ वाला, उसके बाद में फर्स्ट वाला और उसके बाद में सेकंड के सबसे कम है, ठीक है। क्यों, क्योंकि इसके ऊपर कार्बोक्सिलिक एसिड अधिक अम्लीय है, ठीक है, यानी कि benzoic acid is more acid than phenol. इसकी दो इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनती है, उसकी पांच बनती हैं लेकिन अनइक्विवेलेंट बनती हैं, तो सबसे ज्यादा तीन चार एक दो आंसर आ जाएगा, तीन चार एक दो, कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, थर्ड आंसर, ठीक है। चलो नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को कौन सा दे रखा है, 29 नंबर सवाल। 29 नंबर सवाल क्या कर रहा है, which of the following species is paramagnetic in nature. Paramagnetic का मतलब क्या हो गया, जिसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन होंगे वो पैरामैग्नेटिक होगी।
जिसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन होंगे उसी का ही डायपोल मोमेंट निकाल सकते हो आप। तो इसका मतलब जिसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन देख लो दोस्तों, फ्री रेडिकल दे रखा है तो कार्बन के ऊपर क्या आएगा, अनपेड इलेक्ट्रॉन। कार्बोनियम आयन का मतलब क्या हो गया, कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज। कार्ब एनायन का मतलब क्या हो गया, कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज। मिथाइल कार्बोकेटायन का मतलब क्या हो गया, C S three positive charge. ठीक है, तो यही तो मिला। तो यहाँ पे अनपेड इलेक्ट्रॉन किसके पास है दोस्तों, फ्री रेडिकल के पास है। यहाँ पे तो दोनों के दोनों लेकर भाग गए, इसका मतलब है ही नहीं, इलेक्ट्रॉन पेयर्ड है। यहाँ पे कार्ब एनायन हो गया, इसका मतलब कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज दे रखा है तो इलेक्ट्रॉन पेयर है। ठीक है, जिसमें एक भी अनपेड इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है इसका मतलब वो कैसा है दोस्तों, पैरामैग्नेटिक है। ये तीनों कैसी हैं, डायमैग्नेटिक, और ये कैसा है, पैरामैग्नेटिक। तो फ्री रेडिकल कैसा है भला, कैसा है, पैरामैग्नेटिक है, यानी कि अनुचुंबकीय, अनुचुंबकीय। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, थ्री जीरो नंबर सवाल। In which of the following species the central carbon atom is negatively charged? कौन सा ऐसा कार्बन है, केंद्रीय परमाणु है जिसके ऊपर क्या है दोस्तों, नेगेटिव चार्ज है। अब कार्बोनियम आयन का मतलब क्या हो गया, कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, तो इसके में तो कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज रहेगा। फ्री रेडिकल इसमें क्या रहेगा दोस्तों, इसमें भी अनपेड इलेक्ट्रॉन रहेगा, इसका मतलब पॉजिटिव चार्ज ये बेचारे का ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है। कार्ब एनायन का मतलब क्या हो गया, कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज। ठीक है, और यहाँ पे इथाइल कार्बोकेटायन का मतलब क्या हो गया कि ये दे दिया आपको इथाइल के ऊपर पॉजिटिव चार्ज, यानी कि कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज है, तो यहाँ कार्बन के ऊपर क्या है दोस्तों, नेगेटिव चार्ज, यानी कि कार्ब एनायन। कौन सा आंसर आ जाएगा, कार्ब एनायन। ठीक है, नेक्स्ट सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, थर्टी वन नंबर सवाल। थर्टी वन नंबर क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है chloroacetic acid is a strong acid than acetic acid, this can be explained using. किसके उपयोग से आप क्या कर सकते हो दोस्तों, समझा सकते हो, बता सकते हो कि chloroacetic acid, chloroacetic acid is more acid than acetic acid, यही तो दे रखा है, और एक ये दे रखा है आपको। ठीक है, तो सबसे ज्यादा किससे समझाओगे, माइनस आई वाला है, सीएल का कौन सा इफेक्ट है, माइनस आई, तो माइनस आई वाले क्या करेंगे, एसिडिक स्ट्रेंथ को इंक्रीज करेंगे, प्लस वाले डिक्रीज करेंगे, इसका मतलब माइनस आई इफेक्ट आ जाएगा दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया दोस्तों, थर्टी दो नंबर सवाल, which of the following is the most stable free radical पूछा गया है दोस्तों। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा अधिक स्थायी फ्री रेडिकल है, जिसमें जितना ज्यादा रेजोनेंस होगा उसकी स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा मिलेगी दोस्तों। एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन होगा, जितना लंबा अनुनाद होगा उसका स्थायित्व उतना ही ज्यादा मिलेगा। तो देख लो दोस्तों, इसमें इतना सा अनुनाद, इसमें अति संयुग्मन, इसमें बहुत बड़ा अनुनाद, इसमें नहीं है अनुनाद। ठीक है, तो इसका मतलब कौन सा मिला आंसर, तो दोस्तों तीसरा आंसर मिल गया। ठीक है, नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने क्या दे रखा है दोस्तों, बेहद ही प्यारा सा सवाल।
With a change in hybridization, संकरण किस प्रकार से चेंज हो रहा है, of the carbon bearing the charge, the stability of carbanion increase in the order. ठीक है कि आवेश वाले कार्बन के संकरण में परिवर्तन के साथ कार्ब एनायन के स्थायित्व का बढ़ता हुआ क्रम होगा, यानी कि कार्ब एनायन ये दे दिया आपको, एक तो C S three C H two negative दे दिया, एक आपको C H two double bond C H negative दे दिया, और एक आपको दे दिया सी एच ट्रिपल बॉन्ड, यानी कि ये है एस पी, ये है एस पी दो, ये है एस पी तीन। तो किसका स्थायित्व ज्यादा रहेगा, जिसकी ई एन ज्यादा उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज ज्यादा स्टेबल। इसका मतलब कौन सा आंसर मिला दोस्तों, कौन सा मिल गया देख लो, S P, S P दो, एस पी तीन, यानी कि एस पी, एस पी दो, एस पी तीन, यानी कि सेकंड आंसर यही मिलेगा। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा दे दिया दोस्तों, 34 नंबर सवाल क्या कह रहा है, नॉन एरोमेटिक कैसा होना चाहिए, आपको पता है हकल ने क्या कहा था, ये कहा था साइक्लिक है, प्लेनर है, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, four N plus two pi electron को फॉलो करता है तो वो एरोमेटिक है। फिर उसने कहा था कि अगर साइक्लिक है, प्लेनर है, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, but four N pi electron को फॉलो करता है तो वो एंटी है, यानी कि एंटी है। और फिर उसने कहा था कि एलिसाइक्लिक है, नॉन साइक्लिक, नॉन प्लेनर, ठीक है, और अनकम्प्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, यानी कि कॉन्जुगेशन कंप्लीट नहीं है, आधा अधूरा है, ठीक है। और एनी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन, यानी कि कितने भी पाई इलेक्ट्रॉन हो, ये भेरू बाबा है दोस्तों, कुछ भी सूंघा दो ये सब सूंघ लेता है, खा लेता है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, नॉन एरोमेटिक उसे बोलेंगे जिसमें नॉन प्लेनर स्ट्रक्चर हो। तो इसका मतलब ये तो साइक्लिक है, प्लेनर है, कंप्लीट क्लोज कॉन्जुगेशन है, कितने पाई इलेक्ट्रॉन है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है, इसमें फोर पाई इलेक्ट्रॉन है, इसमें दो पाई इलेक्ट्रॉन है, पाई इलेक्ट्रॉन तो इसमें भी है, कितने दो, लेकिन इसमें क्या है, एस पी तीन संकरण है, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन है, इसका मतलब इसमें नॉन प्लेनर स्ट्रक्चर हो गई, नॉन प्लेनर स्ट्रक्चर हो गई, तो नॉन एरोमेटिक पूछा गया था। आंसर अपना कौन सा हो गया दोस्तों, फोर्थ। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, 35 नंबर सवाल, देखिए क्या कह रहा है, carbon carbon bond length of the flowing molecule is the correct order. ठीक है, तो अगर अपने बात करें तो कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ पूछी गई है, ठीक है। तो देखिए साहब क्या दे रखा है, एक तो अपने को एल्केन दे रखा है, यानी कि C S three C S three दे रखा है, एक अपने को क्या दे रखा होगा, C H two double bond C H two दे रखा होगा, एक अपने को C H triple bond C H दे रखा होगा, और एक अपने को क्या दे रखी है दोस्तों, बेंजीन दे रखी है, ठीक है। इसकी बॉन्ड एंगल कितन, बॉन्ड लेंथ कितनी होती है दोस्तों, अगर अपन बात करें carbon carbon sp3 sp3 की बॉन्ड बॉन्ड लेंथ कितनी होती है, 1.54 एंगस्ट्रॉन्ग, ये एनसीईआरटी कहती है, पिकोमीटर में कर सकते हो आप, है ना, 1.34 एंगस्ट्रॉन्ग। ये अगर अपन बात करें 120 एंगस्ट्रॉन्ग, और बेंजीन को आपको पता है, पता नहीं ये कौन सा नशा करती है जो सबसे ज्यादा स्टेबल है, इसको किसका नशा है दोस्तों, रेजोनेंस का, अनुनाद का नशा है। तो सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर, डबल बॉन्ड में सिंगल बॉन्ड के करेक्टर आ जाते हैं, ठीक है, इसलिए इसके बॉन्ड लेंथ कितनी हो जाती है दोस्तों, बेंजीन में कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ कितनी मानी जाती है, 1.39 एंगस्ट्रॉन्ग मानी जाती है दोस्तों। ना ये डबल बॉन्ड वाली ना ये सिंगल बॉन्ड वाली, तो सबसे ज्यादा किसकी रहेगी दोस्तों, देखो 1.39, 1.20, इसका मतलब ये क्या है दोस्तों 1.34, उसके बाद में क्या है, यानी कि C2H6 की सबसे ज्यादा रहेगी, उसके बाद में बेंजीन का नंबर आएगा, उसके बाद में C2H4 का नंबर आएगा और उसके बाद में C2H2 का नंबर आएगा। तो देख लो दोस्तों किसमें है, C2H2 सबसे लास्ट में किसमें है, इसी में ही है दोस्तों। तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, सेकंड आंसर, ठीक है, तो सेकंड आंसर की ओर इशारा हुआ। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे रखा है, 36 नंबर सवाल क्या कह रहा है, which cycloalkane has the lowest heat of combustion. Heat of combustion, heat of combustion directly proportional है नंबर ऑफ कार्बन के। कार्बन की संख्या जितनी ज्यादा होगी, ठीक है, उसको कार्बन को जलाओगे उतनी ज्यादा हीट निकलेगी, उष्मा निकलेगी, सुषमा निकलेगी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें और अगर नंबर ऑफ कार्बन सेम आ जाता है तो उल्टा कर देते हैं किसके, स्टेबिलिटी के। नंबर ऑफ कार्बन अगर सेम आ जाए तो स्टेबिलिटी का क्या कर दो दोस्तों, उल्टा कर दो, ठीक है। अब नंबर ऑफ कार्बन सबसे कम किसमें है, इसी में ही है बेचारे में, ठीक है, थ्री में, थ्री मेंबर रिंग है, ठीक है, साइक्लोप्रोपेन में ही है। तो हीट ऑफ कंब्यूशन सबसे कम इसी की रहेगी और सबसे ज्यादा किसकी रहेगी, जिसके पास नंबर ऑफ कार्बन ज्यादा है। सीधी सी बात, नो बकवास। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कौन सा दे रखा है, 37 नंबर सवाल, 6 carbon atom of benzene are of, यानी कि बेंजीन में कितने कार्बन एटम है दोस्तों, 6 कार्बन एटम है, और सारे कैसे होते हैं दोस्तों, कितने प्रकार के हैं, कितने प्रकार के हैं, ये भी 2 डिग्री है, ये भी 2 degree, 2 degree, 2 degree, 2 degree, इसका मतलब कितने प्रकार के हुए, 6 प्रकार के हुए। अरे नहीं रे, एक ही प्रकार के हैं दोस्तों, सारे के सारे एक जैसे हैं शकल में, ठीक है, इसका मतलब सिंगल टाइप। तो यहाँ पे अगर अपन बात करें तो नेक्स्ट सवाल की अगर क्या बात हो रही है, 38 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, plus M, plus M effect का ऑर्डर पूछा गया है दोस्तों। सबसे ज्यादा किसका होता है, ओ नेगेटिव का, उसके बाद में किसका होता है दोस्तों, एन एच टू का, उसके बाद में किसका आता है, एन एच आर का, उसके बाद में कौन आता है दोस्तों, एन आर टू का, उसके बाद में कौन आता है दोस्तों, ओ एच का, उसके बाद में कौन आता है दोस्तों, ओ आर, उसके बाद में एन एच सी ओ आर, उसके बाद में कौन आता है दोस्तों, ओ सी ओ आर, उसके बाद में कौन आता है, फिर चल बाहर आई आंटी, आंटी तो रेडियो बजाते हुए निकल ली, ठीक है, रेडियो एक्टिव थी वो। तो सबसे ज्यादा किसका है दोस्तों, ओ नेगेटिव का, उसके बाद में एन एस टू का, उसके बाद में ओ आर का। तो कौन सा आंसर आ जाएगा अपने, फोर्थ आंसर की ओर इशारा हुआ, ओ नेगेटिव, ठीक है, एन एस टू और उसके बाद में ओ आर का, ठीक। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, 39 नंबर सवाल क्या पूछा गया है दोस्तों, heat of hydrogenation, heat of hydrogenation H O H directly proportional है किसके, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड के, ठीक है। पाई बॉन्ड जितनी ज्यादा होंगी इसका मतलब उसकी हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन उतना ही क्या मिलेगा, ज्यादा। और स्टेबिलिटी का क्या है दोस्तों, उल्टा, स्टेबिलिटी का क्या है, उल्टा, स्टेबिलिटी ऑफ एल्कीन का क्या मिलेगा दोस्तों, उल्टी मिलेगी, ठीक है, उल्टी, वो वाली उल्टी नहीं, ये उल्टा कि जिस एल्कीन का स्थायित्व ज्यादा है इसका मतलब उसमें हीट ऑफ कंब्यूशन उतनी क्या मिलेगी, कम मिलेगी। तो देख लो एल्कीन की स्टेबिलिटी, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन की अगर अपन बात करें तो दो है, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन छह है, इसके पास अल्फा हाइड्रोजन छह है, इसके पास तीन है, ठीक है, इन दोनों का बराबर है। तो आपको पता है trans is more stable than cis, यानी कि सिस पोजीशन ये वाली होती है, C S three C S three bulky group पास पास में होते हैं, आपस में रिपल्शन होगा, रिपल्शन होगा तो स्थायित्व कम हो गया। और ट्रांस ये शाहरुख खान वाली कंडीशन यानी कि C S three C S three opposite होते हैं, डिस्टेंस ज्यादा हो गई, रिपल्शन क्या हो गया दोस्तों, खत्म हो गया, इसका मतलब स्थायित्व क्या मिलेगा, ज्यादा मिलेगा। तो सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी ट्रांस की, तो दो नंबर के स्थायित्व सबसे ज्यादा है, उसके बाद में जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन, उसके बाद में क्या आ जाएगा, चार नंबर और एक नंबर। ये तो किसका आया है, स्टेबिलिटी का ऑर्डर आया है दोस्तों। एच ओ एच क्या कर दोगे, उल्टी कर दो, ठीक है। तो सबसे ज्यादा किसकी मिलेगी, पहले की, उसके बाद में फोर नंबर की, उसके बाद में तीन नंबर की, उसके बाद में दो नंबर की। दो नंबर का स्थायित्व ज्यादा तो हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन सबसे कम। तो देख लो एक चार तीन दो, कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, एक चार तीन दो, यानी कि दूसरा आंसर की ओर इशारा हुआ। यस नो, यस। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या दे रखा है दोस्तों, फोर जीरो नंबर सवाल दे रखा है। देखिएगा फोर जीरो नंबर सवाल क्या कर रहा है, the correct order of acidic strength, minus वाले इंक्रीज करेंगे, प्लस वाले डिक्रीज करेंगे। सल्फोनिक एसिड कहीं भी दिख जाए इसका मतलब सबसे ज्यादा एसिडिक है दोस्तों, सबसे ज्यादा किसका अम्लीय सामर्थ्य होता है, यानी कि सल्फोनिक एसिड। उसके बाद में किसका नंबर आता है दोस्तों, कार्बोक्सिलिक एसिड। उसके बाद में किसका नंबर आता है, एच टू सी ओ थ्री। उसके बाद में किसका नंबर आता है दोस्तों, फिनोल का। उसके बाद में किसका नंबर आता है दोस्तों, उसके बाद में आपका नंबर आता है मेथेनॉल का, ठीक है। उसके बाद में किसका नंबर आता है दोस्तों, पानी का। उसके बाद में किसका नंबर आता है दोस्तों, अदर अल्कोहल एक्सेप्ट मेथेनॉल, ठीक है। उसके बाद में अगर अपन बात करें तो किसका नंबर आता है दोस्तों, ट्रिपल बॉन्ड का। उसके बाद में नंबर की बात करें तो कौन आता है, अमोनिया। उसके बाद में नंबर की बात करें तो एल्कीन। उसके बाद में नंबर की बात करें तो एल्केन।
ठीक है, ये एसिडिक स्ट्रेंथ का है, एक छोटा सा ऑर्डर लिखा है मैंने। तो सबसे ज्यादा सल्फोनिक एसिड तो कहीं भी दिख जाए, इसका मतलब सबसे ज्यादा एसिडिक है। ठीक है, तो सबसे ज्यादा एसिडिक कौन है साहब? SO3H दिख गया, तो इसका मतलब सबसे ज्यादा कौन सा हो गया? थर्ड। अब थर्ड दो ही लोगों में है। ठीक है, उसके बाद में NO2, NO2 का कौन सा इफेक्ट है? माइनस एम। यहाँ आप COOH देखेंगे, OH का कौन सा इफेक्ट होता है? Plus M. CS3 का कौन सा इफेक्ट होता है? Plus H, plus H. तो सबसे ज्यादा कौन सा मिला? थर्ड। उसके बाद में किसका नंबर आएगा? फर्स्ट का। माइनस वाले इंक्रीज करेंगे, प्लस वाले डिक्रीज करेंगे, तो सबसे ज्यादा कौन मिला? थर्ड। उसके बाद में कौन आया? फर्स्ट। उसके बाद में कौन आया? 5 नंबर। उसके बाद में कौन आया दोस्तों? 4 नंबर। उसके बाद में कौन आया? 2 नंबर। तो देख लो दोस्तों, सबसे ज्यादा थर्ड, उसके बाद में कौन आया? फर्स्ट, उसके बाद में 5 नंबर, उसके बाद में 4 नंबर, उसके बाद में 2 नंबर। इसका मतलब कौन सा आंसर मिल गया? थर्ड आंसर मिल गया। ठीक है, तो थर्ड आंसर की ओर इशारा हुआ। ठीक है, इसको लेते हैं फोर्थ आंसर में, तो क्या है दोस्तों? सेकंड दे दिया, सेकंड नहीं हो सकता दोस्तों, ये तो प्लस एम वाला है, और प्लस एम वाला क्या करेगा? क्या करेगा? एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करेगा, नेगेटिव चार्ज को इंक्रीज करेगा, तो हाइड्रोजन को पड़े पड़े को इलेक्ट्रॉन मिलेंगे, उसका बिल्कुल भी मन नहीं करेगा कि वो कहीं जाए। ठीक है, तो कौन सा आंसर मिल गया? थर्ड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या है दोस्तों, 41 नंबर सवाल क्या कह रहा है? इंटरमीडिएट दे रखा है, उसमें आपको स्टेबिलिटी पूछी गई है, जिसमें क्या मिल जाएगी दोस्तों? ए बी सी याद रखो, A B C, A for aromatic, B for back bonding, C for C P M. ठीक है, उसके बाद में बेंजाइलिक कार्बोकैटायन, उसके बाद में 3 डिग्री, 2 डिग्री, 1 डिग्री, और ए बी सी उल्टा भी कर सकते हो, यानी कि ए बी सी डी। सबसे लीस्ट स्टेबल कौन है? एंटी एरोमेटिक, उसके बाद में ब्रिज हेड एटम, उसके बाद में साइक्लिक बेंजीन, डबल बॉन्ड के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो लीस्ट स्टेबल है दोस्तों। ए फोर यहाँ मैंने लिखा है एरोमेटिक, बैक बॉन्डिंग और सीपीएम, साइक्लोप्रोपाइल मिथाइल कार्बोकैटायन। तो इसमें देखो दोस्तों क्या मिल गई? बीवी मिल गई। इसको भी क्या मिल गई दोस्तों? बीवी। इसको क्या है? अनुनाद, रेजोनेंस, और इसके पास क्या है? हाइपर कॉन्जुगेशन। तो resonance is more effective than hyper conjugation. अब इन दोनों का स्थायित्व ज्यादा है दोस्तों, स्टेबिलिटी ज्यादा है। क्यों ज्यादा है? क्योंकि बैक बॉन्डिंग है, ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा, जैसे ही ये अपना लोन पेयर उसको देगा तो इसका मतलब ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे बात करें तो अब इन दोनों में से स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा होगी दोस्तों? ये भी बैक बॉन्डिंग कर रहा है, ये भी बैक बॉन्डिंग कर रहा है। अब अपने कई बार बात कर चुके हैं कि जिसकी ईएन ज्यादा होगी वो उतना ही मक्खी चूस यानी कि कंजूस होगा। ठीक है, तो अब इसमें देखो ईएन किसकी ज्यादा है दोस्तों? सेकंड वाले की ज्यादा है, इसका मतलब फर्स्ट वाले की स्टेबिलिटी ज्यादा रहेगी, ज्यादा बैक बॉन्डिंग करेगा तो पहला, उसके बाद में दूसरे का नंबर आएगा, उसके बाद में तीसरे में अनुनाद है और चौथे में कुछ नहीं है दोस्तों, हाइपर कॉन्जुगेशन है, तो 1 2 3 4 आंसर आ जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो कौन सा आंसर मिल गया? पहला, 1 2 3 4। ठीक है, नेक्स्ट सवाल अपने को कौन सा दे रखा है दोस्तों?
सवाल नंबर दे रखा है 42, the correct order of stability of carbanion. Carbanion की स्टेबिलिटी को माइनस वाले इंक्रीज करते हैं, प्लस वाले डिक्रीज करते हैं। अब ये कौन सी पोजीशन पे लगे हुए हैं दोस्तों? मेटा पोजीशन पे लगे हुए हैं। मेटा पोजीशन पे क्या नहीं होता? Mesomeric effect, hyper conjugation show नहीं होता, ओनली ऑन इंडक्टिव इफेक्ट देखते हैं दोस्तों। तो इंडक्टिव इफेक्ट NO2 का माइनस आई, Cl का माइनस आई, OCH3 का माइनस आई और CS3 का प्लस आई, ठीक है, कौन सा? प्लस आई। माइनस आई सबसे ज्यादा किसका होता है? NO2 का, उसके बाद में Cl का और उसके बाद में OR का होता है। इसका मतलब 1 2 3 4, यही ऑर्डर आ जाएगा दोस्तों, 1 2 3 4, यानी कि थर्ड आंसर की ओर इशारा हुआ, ठीक है। तो माइनस वाले कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी को क्या करते हैं? इंक्रीज करते हैं, प्लस वाले क्या करते हैं? डिक्रीज करते हैं, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है? 43 नंबर सवाल। 43 नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो दोस्तों which of the following statement is correct, यानी कि कौन सा कथन सत्य घटना पर आधारित है दोस्तों। प्लस आई वाले क्या कर रहे हैं? स्टेबिलिटी डिक्रीज करते हैं कार्बोकैटायन, ये तो गलत बात होगी सरासर यार, ठीक है। यानी कि प्लस वाले क्या करेंगे? कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करते हैं। यहाँ plus I increase stability of carbocation, yes ये सही बात बोल रहा है। Minus I decrease stability of carbanion, ये तो गलत बात होगी। माइनस वाले कार्बेनाइन को सहारा देंगे दोस्तों, यानी कि कार्बेनाइन की स्टेबिलिटी को इंक्रीज करने आए हैं, तो इसका मतलब ये तो गलत हो गया। फिर क्या कह रहा है? प्लस आई वाला एसिडिक स्ट्रेंथ को क्या करता है? इंक्रीज, ना ना ना, ये तो डिक्रीज करता है, यानी कि कार्ब एनायन और एसिडिक स्ट्रेंथ को माइनस वाले इंक्रीज करते हैं, ठीक है। और कार्बोकेटायन और बेसिक स्ट्रेंथ को प्लस वाले इंक्रीज करते हैं, तो कौन सा आंसर आ जाएगा? राइट ऑप्शन अपना कौन सा है? सेकंड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा दे दिया दोस्तों? 44 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों? Which of the following compound will have maximum carbon carbon bond length. Bond length की बात हो रही है दोस्तों, कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ की बात हो रही है, यानी कि डबल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ की बात हो रही है। डबल बॉन्ड की बॉन्ड लेंथ कैसे देखेंगे? हाइपर कॉन्जुगेशन या फिर रेजोनेंस से देखते हैं दोस्तों। जितना ज्यादा कॉन्जुगेशन होगा डबल बॉन्ड में सिंगल बॉन्ड के करेक्टर, सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर उतने ही ज्यादा आते हैं। जितने अल्फा हाइड्रोजन दोस्तों ज्यादा होंगे, इसका मतलब उसमें resonating structure due to hyper conjugation उतनी ज्यादा मिलेगी, ज्यादा मिलेगी तो सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर उतनी ज्यादा बार आएँगे, डबल बॉन्ड में सिंगल बॉन्ड के करेक्टर उतनी ज्यादा बार आएँगे। तो देखो यहाँ पे अल्फा हाइड्रोजन कितने दे दिए दोस्तों? 6 दे दिए, इसका मतलब 6 बार इसमें क्या आएगा, ये यहाँ पे और ये यहाँ पे आएगा, इसका मतलब 6 बार सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड में डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट होगा। यहाँ पे सिक्स टाइम होगा, थ्री टाइम होगा, तीन ही अल्फा हाइड्रोजन है, इसके पास नहीं है दोस्तों, ये वैसी की वैसी पड़ी रहेगी। इसकी बात करें तो दोस्तों इसके पास क्या दे रखा है, अल्फा हाइड्रोजन की बात करें तो कितना दे दिया दोस्तों, सात तीन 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 नौ दे दिए, यानी कि अल्फा अल्फा अल्फा, ठीक है, कितने दे दिए, 9 दे दिए, इसका मतलब 9 अल्फा हाइड्रोजन है। तो सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर उतने ही ज्यादा बार आएँगे, डबल बॉन्ड में सिंगल बॉन्ड के करेक्टर, सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर, तो इसका मतलब किसमें ज्यादा होगी दोस्तों, इसी में ज्यादा होगी जिसके पास अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा है, ठीक है।
तो नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, 45 नंबर सवाल। 45 नंबर सवाल क्या कह रहा है, हेट्रोलाइटिक फ्यूजन ऑफ प्रोपेन। अब प्रोपेन का हेट्रोलाइटिक फ्यूजन करवाना है आपको, ठीक है। तो प्रोपेन अपने को दे रखी है C S three, C H two, C S three, ये भी एनसीईआरटी का सवाल है, बेहद ही प्यारा सा। तो प्रोपेन होमोलाइटिक क्लीवेज और क्या करवा सकते हो, हेट्रोलाइटिक क्लीवेज। अब होमोलाइटिक क्लीवेज करवाना है, हेट्रोलाइटिक करवाना है। हेट्रोलाइटिक का मतलब क्या हो गया दोस्तों, एक पे पॉजिटिव एक पे नेगेटिव, तो यहां से ब्रेक करिए मान लो, ठीक है। तो एक तो आप ये बना सकते हो कि C S three C H two plus क्या बना दिया आपने, सी एस थ्री, इस पे आपने नेगेटिव लगा दिया और इस पे पॉजिटिव लगा दिया। किसी ने कहा ना ना ऐसा मैं नहीं बनाऊंगा, मैं तो दूसरा वाला बनाऊंगा, कोई बात नहीं साहब। यहाँ पे क्या लगा दो, C S three C H two, इस पे नेगेटिव लगा दो और इसके ऊपर C S three positive charge लगा दो, ठीक है। अब इनमें देखेंगे, क्या देखेंगे कि कार्ब एनायन कौन सा स्टेबल बना है और कार्बोकैटायन कौन सा स्टेबल बना है। जिसमें जितनी ज्यादा स्टेबल स्पीसीज बनेगी उसी में तो ब्रेक होगा दोस्तों। तो यहां देख लो दोस्तों, यहां कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आया, इसका मतलब ये पॉजिटिव चार्ज रह सकता है ड्यू टू हाइपर कॉन्जुगेशन, देखो, ठीक है। और यहाँ पे कार्ब एनायन आया, इसका मतलब इसके ऊपर कोई भी बढ़ाने वाला घटाने वाला नहीं है, इसका मतलब सुपर वन डिग्री कार्ब एनायन है, ये भी रह सकता है। यहाँ देखो दोस्तों, ये कह रहा है जीऊं तो जीऊं किसके सहारे, क्यों? क्योंकि इसमें किसी प्रकार का कोई हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं है, तो इसमें से इसमें से दोनों में से स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा हुई, इसकी ज्यादा हुई नहीं, इसका मतलब ये नहीं बन सकता। यहाँ पे बात करें तो देखो प्लस आई वाला आ गया और प्लस आई वाला कार्ब एनायन की स्टेबिलिटी को क्या करते हैं, डिक्रीज, तो इसमें से और इसमें से स्टेबिलिटी किसकी ज्यादा हुई, इसकी, इसका मतलब ये नहीं बन सकता। तो देखो कौन सा बना, ये वाला ही तो बना, ठीक है। तो देखो साहब C S three C H two के ऊपर पॉजिटिव चार्ज हो और सी एस थ्री के ऊपर नेगेटिव चार्ज हो, देखो कौन सा आ जाएगा, ये देखो सी एस थ्री के ऊपर नेगेटिव चार्ज हो और सी टू एच फाइव के ऊपर क्या हो, पॉजिटिव चार्ज हो, ठीक है। तो यही स्टेबल है, यही स्टेबल है, यही अपना क्या है दोस्तों, आंसर है। फिर अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, 46 नंबर सवाल, which allylic carbocation is more stable. अब देख लो जिसमें कॉन्जुगेशन के साथ साथ क्या हो दोस्तों, कॉन्जुगेशन तो है, अल्फा हाइड्रोजन भी ज्यादा होने चाहिए दोस्तों। एलाइलिक में क्या है दोस्तों, कॉन्जुगेशन, इसमें भी है कॉन्जुगेशन, इसमें भी है कॉन्जुगेशन, इसमें भी है कॉन्जुगेशन, है या नहीं है, है एलाइलिक में। तो कार्बोकैटायन में क्या होगा, एलाइल ग्रुप अपन जनरली किसको बोलते हैं, सी एच टू सी एच, इसको बोलते हैं एलाइल ग्रुप। रेजोनेंस तो है। अब जिसके ऊपर क्या होंगे दोस्तों, अल्फा हाइड्रोजन ज्यादा होंगे उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा होगी, ठीक है। तो अल्फा हाइड्रोजन इसके पास थ्री है, इसके पास नहीं है। इसके पास की बात करें तो अल्फा हाइड्रोजन है दोस्तों। इसकी अगर अपन बात करें तो देखो वाह मजे हो गए, एक तो बेंजीन के साथ भी रेजोनेंस कर रहा है, एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन हो गया, और इसके पास अल्फा हाइड्रोजन भी कितने हो गए दोस्तों, छह छह अल्फा हाइड्रोजन भी हो गए। तो सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा मिलेगा, फोर्थ, ठीक। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो कौन सा दे रखा है, 47 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, which of the following acids is the strong acid. Minus वाले इंक्रीज करेंगे, प्लस वाले एसिडिक स्ट्रेंथ को क्या कर देंगे, डिक्रीज। तो इनकी स्ट्रक्चर बना लो आप। एक तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, ये दे रखा है बेंजोइक एसिड, ऑर्थो पे क्या लगा दो दोस्तों, NO2 लगा दो, एक पे क्या दे रखा है दोस्तों सी डबल ओ एच, और यहाँ पे क्या दे दिया दोस्तों पेरा पे NO2 दे दिया और एक में मेटा पे दे दिया और एक बेंजोइक एसिड दे दिया। माइनस वाले इंक्रीज, प्लस वाले क्या कर देंगे एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज। ये दे रखा है दोस्तों। तो सबसे ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी रहेगी, यहाँ पे अगर अपन बात करें तो दोस्तों क्या दे रखा है माइनस एम, इसका भी क्या है दोस्तों माइनस एम। यहाँ पे बात करें तो ओनली ऑन माइनस आई, इस पे कुछ नहीं है, इसका मतलब ये तो गई भैंस कादे में, यानी कि सबसे लीस्ट एसिड यही है इन चारों में से। माइनस आई और इन दोनों का क्या है माइनस एम है, तो माइनस आई से माइनस एम मोर डोमिनेट होते हैं, इसका मतलब इन दोनों की ज्यादा है। अब इन दोनों में से किसकी ज्यादा है दोस्तों, इन दोनों में से अगर अपन बात करें तो देखो माइनस एम के साथ साथ माइनस आई है, माइनस एम के साथ साथ माइनस आई है, माइनस आई आपको पता है किस पे ज्यादा होगी, ऑर्थो पे ज्यादा होगी। और एक आपको पता है दोस्तों इसमें क्या लग गया, एस I R effect भी लग गया, यानी कि जिसको क्या बोलते हो ऑर्थो इफेक्ट, ठीक है। तो ऑर्थो इफेक्ट के कारण सी डब्ल्यू नेगेटिव क्या हो जाएगा दोस्तों, आउट ऑफ प्लेन हो जाएगा, यानी कि ऑर्थो पे जैसे ही कोई बल्कि ग्रुप आ जाए तो ये आपस में एक दूसरे के साथ रिपल्शन करेंगे, जिसके कारण रिंग क्या हो जाएगी, सी डब्ल्यू एच रिंग के आउट ऑफ प्लेन हो जाएगा, अपने प्लेन से हट जाएगा। हट जाएगा तो बेंजीन के साथ में क्रॉस कॉन्जुगेशन नहीं कर पाएगा, नहीं कर पाएगा तो वो दो तुल्यांकीय अनादि संरचना, टू इक्विवेलेंट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करेगा जो सबसे ज्यादा स्टेबल होती है। इसका मतलब इसमें ऑर्थो इफेक्ट भी लग रहा है और माइनस एम माइनस आई दोनों ही लग रहे हैं, इसका मतलब सबसे ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ किसकी रहेगी, ऑर्थो वाले की रहेगी, ठीक है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, ortho, ortho nitro benzoic acid. Next सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है, 48 नंबर सवाल, which nitrogen is quickly protonated in guanidine. कौन सा नाइट्रोजन एटम है जो फटाफट क्या करेगा, H positive, H positive के साथ में अटैच हो जाएगा। लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जल्दी डोनेट कौन करेगा दोस्तों, ग्वानिडीन। अभी अपने बेसिक सेंस का ऑर्डर देख रहा था, उसमें अपने लिखा था, याद करो धुंधला धुंधला, तो ये तो NH2, ये NH2 conjugation participate कर रहा है। sp2 hybrid lone pair हो या नेगेटिव चार्ज हो, वो कॉन्जुगेशन का हिस्सा नहीं होता दोस्तों। sp2 hybrid lone pair और negative charge does not participate in conjugation. क्यों? क्योंकि sp2 होते ही लोन पेयर या नेगेटिव चार्ज अगर sp2 हो गया तो उसकी स्ट्रक्चर कैसी हो गई, प्लेनर हो गई, और p orbital ऐसे हैं, क्या ये इसके साथ में कॉन्जुगेशन कर सकता है? नहीं रे। कॉन्जुगेशन के लिए ओरिएंटेशन क्या होने चाहिए दोस्तों, सेम होने चाहिए, तभी वो कॉन्जुगेशन कर सकता है। अगर आप इसमें कॉन्जुगेशन करवाना चाहोगे तो जबरदस्ती हो तो जाएगी, लेकिन बॉन्ड का फॉर्मेशन कदापि नहीं हो पाएगा। फिर उसे आप क्या बोलोगे, उट पटांग अतिव्यापन करवा दिया दोस्तों, यानी कि बंद नहीं बना, बॉन्ड नहीं बना, तो इसका मतलब कोई मतलब नहीं है। तो sp2 hybrid lone pair और negative charge does not participate in conjugation, तो ये तो कहीं नहीं जा सकता, इसका मतलब जल्दी डोनेट करेगा। जल्दी कौन डोनेट करेगा दोस्तों, ये दो नंबर वाला ही तो करेगा। प्रोटोनेटेड का मतलब क्या हो गया, H positive को कौन जल्दी अपना लोन पेयर लुटाएगा, तो ये तो प्लस एम के काम कर रहे हैं, प्लस एम का काम कर रहा है, और ये जल्दी लुटाएगा, यानी कि ये इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज आएगा, लोन पेयर पहले से ही है, ये फटाफट इसके ऊपर अटैक करेगा। यस नो, तो कौन सा आंसर, सेकंड।
फिर अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, 49 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, which of the following statement is the correct, ठीक है, for the delocalization of electron in a covalent bond. Delocalization किसे बोलते हैं दोस्तों, रेजोनेंस को, अनुनाद को बोलते हैं। और उसमें कोवेलेंट बॉन्ड ही तो होता है। कौन सा बॉन्ड होता है, कोवेलेंट बॉन्ड ही होता है। एग्जाम्पल की अगर अपन बात करें तो चलो बेंजीन को ही ले लेते हैं। तो बेंजीन को किसका नशा है, अनुनाद का है। आपको पता है पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या हो, पाई बॉन्ड। तो पाई बॉन्ड के कारण ही क्या होता है, अनुनाद होता है। ये सहसंयोजक बंध है, सहसंयोजक है, कोवेलेंट मॉलिक्यूल है। इसका मतलब the inductive factor through pi bond, pi bond के कारण होता है इंडक्टिव इफेक्ट नहीं रहे। रेजोनेंस इफेक्ट सिग्मा बॉन्ड के कारण होता है, नहीं रहे, पाई बॉन्ड पार्टिसिपेट करता है। रेजोनेंस इफेक्ट किसके कारण है दोस्तों, पाई बॉन्ड के, यही आंसर हो गया। अब क्या कहें, रेजोनेंस सिग्मा और पाई बॉन्ड दोनों के कारण होता है, नहीं रे, सिग्मा बॉन्ड का कोई रोल नहीं होता उसमें, केवल पाई बॉन्ड का ही होता है दोस्तों। तो इसका मतलब क्या है दोस्तों, रेजोनेंस इफेक्ट पाई बॉन्ड के द्वारा होता है। ये अपना कौन सा आ जाएगा दोस्तों, आंसर थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया दोस्तों, फाइव जीरो नंबर सवाल, देखिएगा क्या कह रहा है, which of the following is strong acid. Acidic strength, minus वाले इंक्रीज करेंगे, प्लस वाले डिक्रीज कर देंगे। सबसे प्रबल एसिड फ्लोरीन का माइनस आई सबसे ज्यादा होता है, फिर सी सी एल थ्री का, फिर सी बी आर थ्री का, इस पे प्लस आई है तो सबसे ज्यादा कौन सा मिल जाएगा दोस्तों। देखते ही टिक मारने वाला सवाल था, एनसीईआरटी का हूबहू सवाल है ये, ठीक है, जीओसी का, यानी कि ट्वेल्थ वाली carbonyl compound acid acid derivative का, ठीक है। नेक्स्ट इसी में अगर आगे बात करें तो कौन सा दे दिया दोस्तों, 51 नंबर सवाल, which of the following compound give CO2 gas with sodium bicarbonate. कौन ऐसे कमीने हैं जो सोडियम बाइकार्बोनेट के साथ में CO2 देंगे? CO2 तो वही दे सकता है जो स्ट्रॉन्ग एसिड है दोस्तों। स्ट्रॉन्ग एसिड फिनोल है क्या? नहीं रे, फिनोल नहीं दे सकता। क्यों? क्योंकि फिनोल से स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। ये जो सोल्ट दे रखा है सोडियम बाइकार्बोनेट, किसका सोल्ट है? H two C O three का, इसका मतलब वो ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। स्ट्रॉन्ग एसिड वीक एसिड को उसके सोल्ट में से क्या कर देता है, हटा देता है। तो इसका मतलब फिनोल स्ट्रॉन्ग एसिड नहीं है, तो इसका मतलब नहीं हटा पाएगा। अल्कोहल तो गए बीते हैं दोस्तों, आपको पता ही है, फिनोल से भी कम अम्लीय है, इसका मतलब ये भी नहीं हटा पाएगा। Picric acid is strong acid compare to carboxylic acid, तो पिक्रिक एसिड हटा देगा दोस्तों। पिक्रिक एसिड बड़ी काम की चीज है। 2018 NEET में सवाल भी आया था कि कौन सा पिक्रिक एसिड है, सीधा ही पूछा था कि निम्न में से कौन सा पिक्रिक एसिड है, तो ये पिक्रिक एसिड है दोस्तों, ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, ठीक है। ये क्या कर देगा, CO2 release करेगा, तो आंसर अपना पिक्रिक एसिड। एनिलीन को आप जानते ही हो, बेंजीन के ऊपर NH2 लगा दिया जाए, ठीक है, तो कौन सा आंसर, पिक्रिक एसिड।
नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो अपने को कौन सा दे रखा है दोस्तों, 52 नंबर सवाल। देखिए, pyridine is less basic than diethyl amine. Pyridine diethyl amine की तुलना में कम क्षारीय है, ठीक है। क्यों है, क्यों ये आपको पता है कि ये तो अपनी पिरिडीन हो गई साहब। पिरिडीन कैसी हो गई दोस्तों, ये पिरिडीन है, इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है। क्या ये लोन पेयर कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर सकता है? नहीं। तो इसका मतलब ये कैसा हुआ, sp2 हुआ। और यहाँ पे आपको क्या दे दिया, इथाइल एमीन, यानी कि 2 डिग्री एमीन। यहाँ पे इथाइल कौन सा इफेक्ट है दोस्तों, प्लस आई वाला है, और प्लस आई वाला क्या करेगा दोस्तों, प्लस आई वाला इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और नाइट्रोजन क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। ये sp3 hybridization है, sp2 hybridization है, तो जिसकी EN क्या होगी दोस्तों, ज्यादा होगी, यानी कि एस करेक्टर ज्यादा होंगे तो EN ज्यादा होगी, EN ज्यादा होगी तो उतना ही ज्यादा कंजूस होगा। इसका मतलब सबसे ज्यादा किसकी मिलेगी, बेसिक स्ट्रेंथ 2 डिग्री की मिली। तो पढ़ लो दोस्तों, क्या कह रहा है, पिरिडीन हैज एरोमेटिक प्रॉपर्टीज, उससे क्या लेना देना बेसिक स्ट्रेंथ का बताओ। Pyridine is cyclic structure, cyclic structure से भी बेसिक स्ट्रेंथ का क्या लेना देना है दोस्तों, बातें मत घुमाओ, सिर्फ आंसर की ओर जाओ। यहाँ पे क्या कह रहा है दोस्तों, sp2 hybridization on nitrogen in pyridine. Yes, ये बात सही है, सत्य घटना पर आधारित है कि पिरिडीन में नाइट्रोजन sp2 संकरित होता है, sp2 संकरित है तभी तो EN बढ़ी, EN बढ़ी तो कंजूसी बढ़ी, देने की पावर कम हुई, ठीक है। Lone pair of nitrogen is delocalised in in pyridine. क्या पिरिडीन में नाइट्रोजन, यानी कि अगर अपन बात करें तो पिरिडीन, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि क्या पिरिडीन में नाइट्रोजन का एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म विस्थानीकरण हो जाता है? नहीं हो सकता दोस्तों। sp2 hybrid lone pair और negative charge does not participate in conjugation. तो कौन सा आंसर मिल जाएगा अपने को, थर्ड आंसर मिल गया साहब, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, 53 नंबर सवाल देखिएगा दोस्तों, 53 arrange the following free radical the most stable free radical. Most stable free radical की अगर अपन बात करें तो जिसमें जितना ज्यादा अनुनाद उसका स्थायित्व उतना ही ज्यादा रेजोनेंस। इसमें रेजोनेंस है दोस्तों, इसमें रेजोनेंस है दोस्तों नहीं है। सिग्मा सिग्मा देखो पाई अनपेड इलेक्ट्रॉन रेजोनेंस खत्म। इसमें देखो दोस्तों रेजोनेंस है, इसमें रेजोनेंस है क्या, नहीं है। तो इसका मतलब जिसमें जितना ज्यादा कॉन्जुगेशन उसका स्थायित्व उतना ही ज्यादा, तो दो ही लोगों में है रेजोनेंस इन दोनों में। अब इसमें क्या है 1 डिग्री और ये कैसा है दोस्तों 3 डिग्री, तो हाइपर कॉन्जुगेशन के साथ साथ रेजोनेंस है, मजा आ गया इसका, इसका मतलब फोर्थ मोर स्टेबल हो गया, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है दोस्तों, 54 नंबर सवाल। क्या पूछा गया, which of the following alcohol is strong acid. Alcohol कौन सा है दोस्तों जो सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड है, ठीक है, कौन सा होता है, methanol. Methanol is strong acid compare to water, पानी से भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड होता है मेथेनॉल तो, ठीक है। इसकी के ए की वैल्यू क्या होती है दोस्तों, वाटर से ज्यादा होती है। प्लस वाले क्या करेंगे दोस्तों, एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करेंगे, माइनस वाले क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे। यानी कि अपने को क्या दे रखा है, मेथेनॉल दे रखा है, फिर क्या दे रखा है, एथेनॉल दे रखा है, फिर आपको क्या दे रखा है, सेकेंड आइसोब्यूटाइल दे रखा है दोस्तों।
कौन सा दे रखा है, आइसोब्यूटाइल। आइसोब्यूटाइल कौन सा ग्रुप होता है दोस्तों, ये वाला। और फिर आपको क्या दे रखा है दोस्तों, टर्सरी ब्यूटाइल। तो प्लस वाले क्या करेंगे दोस्तों, एसिडिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करेंगे। तो प्लस आई इधर से इधर मूव होने पर क्या हो रहा है दोस्तों, प्लस आई इंक्रीज हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है तो एसिडिक स्ट्रेंथ डिक्रीज हो रही है। तो कौन सा आंसर मिल गया, सेकेंड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है दोस्तों, 55 नंबर सवाल, which of the following carbocation is more stable. जिसमें जितना ज्यादा अनुनाद उसका स्थायित्व उतना ही ज्यादा, रेजोनेंस जिसमें जितना ज्यादा, इसमें रेजोनेंस, इसमें ज्यादा रेजोनेंस, इसका मतलब इसका स्टेबिलिटी उससे ज्यादा, इसमें नहीं है रेजोनेंस, इसका मतलब इसकी ज्यादा। इसमें देखिए दोस्तों बहुत कूट कूट के भरा हुआ है दोस्तों रेजोनेंस, जैसे आप में टैलेंट कूट कूट के भरा हुआ है वैसे ही इसमें रेजोनेंस कूट कूट के भरा हुआ है। इसका मतलब सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी किसकी मिलेगी, फोर्थ की। ठीक है, एरोमेटिक है, एरोमेटिक का भी नशा है इसको। फिर अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है दोस्तों, 56 नंबर सवाल। 56 नंबर में क्या पूछा गया है, which of the following compound are aromatic in nature. Aromatic पूछे गए हैं दोस्तों, कौन सी एरोमेटिक है, एनिलीन एरोमेटिक होती है आपको पता है, बेंजीन और क्या दे दी एन एस टू। फ्यूरेन आपको पता है दोस्तों कैसी होती है भला, एरोमेटिक है, 6 पाई इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, एरोमेटिक के लिए क्या चाहिए आपको, cyclic planar complete close conjugation, four N plus two pi electron को फॉलो करती है, तो इसका मतलब वो क्या है दोस्तों, एरोमेटिक है। पिरिडीन, पिरिडीन कैसी है दोस्तों, एरोमेटिक है, 6 पाई इलेक्ट्रॉन है, ये रही आपकी पिरिडीन। ठीक है, ये लोन पेयर कॉन्जुगेशन में पार्टिसिपेट नहीं करता। पायरोल क्या है दोस्तों, पायरोल भी एरोमेटिक है, 6 पाई इलेक्ट्रॉन है दोस्तों। ठीक है, कैसा मिला, 6 पाई इलेक्ट्रॉन। तो देख लो दोस्तों, चार लोग लिखे हुए थे, चारों के चारों ही क्या है दोस्तों, एरोमेटिक है। ठीक है, तो एनिलीन, पिरिडीन, फ्यूरेन और पायरोल, पिरोल। ठीक है, तो ए बी सी डी चारों के चारों क्या आ जाएंगे दोस्तों, ऑप्शन के अंदर आएंगे। 57 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, which of the following is most stable. Conjugated alkadiene दे रखा है, कॉन्जुगेटेड किसको बोलते हैं, जिसमें पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या हो दोस्तों, पाई बॉन्ड हो, यानी कि पाई सिग्मा पाई है, तो पाई सिग्मा पाई है, इसका मतलब कॉन्जुगेशन होगा, और कॉन्जुगेशन होगा तो उसका स्थायित्व क्या होगा दोस्तों, सबसे ज्यादा होगा, तो फर्स्ट आंसर आ जाएगा। आइसोलेटेड अपन किसको बोलते हैं, जिसमें पाई बॉन्ड के अल्टरनेट में क्या हो दोस्तों, पाई बॉन्ड ना हो, यानी कि पाई सिग्मा सिग्मा पाई हो गया, यानी कि डबल बॉन्ड का आपस में दूर दूर तक कोई रिश्ता नहीं है, ओनली ऑन हाइपर कॉन्जुगेशन होगा, तो इसका स्थायित्व क्या होगा दोस्तों, कॉन्जुगेटेड से कम होगा। क्यूमुलेटिव किसे बोला जाता है दोस्तों, क्यूमुलेटिव जिसमें लगातार डबल बॉन्ड हो, लगातार C H two C H double bond C H two, ठीक है, तो यानी कि C H two double bond double bond, ठीक है, डबल बॉन्ड हो तो ऐसी एल्कीन को क्या बोला जाता है, एल, एलीन भी बोलते हैं। क्यूमुलेटिव डाइइन दे रखा है आपको, क्यूमुलेटिव एल्काडाइन दे रखा है, तो इसमें स्ट्रेन ज्यादा हो गई, क्यों, क्योंकि पाई बॉन्ड पाई बॉन्ड बिल्कुल पास पास में आ गए, इसमें आपस में क्या होगा दोस्तों, दोनों में रिपल्शन होगा, इलेक्ट्रॉन कवर एक दूसरे को क्या करेंगे, रिपल्शन करेंगे, जिसके कारण उसकी स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी दोस्तों, कम हो जाएगी, कम हो जाएगी, इसका मतलब सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा मिला आपको, फर्स्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है आपको, 52 नंबर सवाल, 58 नंबर सवाल। 58 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, decreasing order of minus M effect. Minus M effect का ऑर्डर कौन सा होता है दोस्तों, सबसे ज्यादा किसका मिलता है, NO2 का, उसके बाद में किसका होता है, CN का, उसके बाद में किसका नंबर आता है, SO3H का, उसके बाद में किसका नंबर आता है, एल्डिहाइड, उसके बाद में कीटोन का, उसके बाद में किसका नंबर आता है दोस्तों, उसके बाद में अगर अपन बात करें तो आप क्या ले सकते हो, एस्टर, उसके बाद में किसका नंबर आता है, कार्बोक्सिलिक एसिड का। ये सारे ग्रुप है किसमें प्रेजेंट है दोस्तों, एनसीईआरटी में, ठीक है। उसके बाद में कीटोन, कीटोन के बाद में कार्बोक्सिलिक एसिड का, ठीक है, क्या लिखा आपने, कार्बोक्सिलिक एसिड का, उसके बाद में किसका नंबर आता है, एमाइड का, तो सबसे लास्ट में एमाइड। तो देख लो दोस्तों NO2, CN और एल्डिहाइड दे रखा होगा, यही दे रखा है। तो NO2 किसका है, NO2, CN और एल्डिहाइड, तो कौन सा आ जाएगा दोस्तों, सेकंड आंसर की ओर इशारा हुआ, कौन सा आ जाएगा, सेकंड, ठीक है। तो NO2, CN और उसके बाद में एल्डिहाइड। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सा दे रखा है दोस्तों, 59 नंबर सवाल। Inductive effect is due to displacement of sigma bond electron. Displacement of sigma bond electron is called inductive effect. यही तो होता है डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। Displacement of sigma bond electron को क्या बोलते हैं, प्रेरणिक प्रभाव बोला जाता है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर, ठीक है। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो अपने को कौन सा दे रखा है, सिक्स जीरो नंबर सवाल। क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है कि which of the following alkene is more stable. Alkene कौन सी ऐसी एल्कीन है जो कैसी है भला, मोर स्टेबल है, ठीक है। तो एल्कीन is more stable की अगर अपन बात करें तो अल्फा हाइड्रोजन जितने ज्यादा होंगे उसका स्थायित्व उतना ही क्या मिलेगा, ज्यादा, ठीक है। जिस एल्कीन के ऊपर अल्फा हाइड्रोजन जितने ज्यादा उस एल्कीन के कारण क्या बनेगी, हाइपर कॉन्जुगेशन स्ट्रक्चर उतनी ज्यादा बनेगी ड्यू टू रेजोनेंस, ठीक है। तो इसका मतलब क्या बनेगा दोस्तों, यानी कि total number of resonating structure due to hyper conjugation, ठीक है। तो जितनी ज्यादा बनेंगी उसका स्थायित्व उस एल्कीन का उतना ही क्या मिलेगा, ज्यादा। इसके पास अल्फा हाइड्रोजन तीन है, इसके पास की बात करें तो दोस्तों क्या दे दिया, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन दे दिया, यहाँ सी एस थ्री, यहाँ सी एस थ्री, यहाँ सी एस थ्री, वहां सी एस थ्री, ठीक है, चारों तरफ C S three, C S three, कितने अल्फा हाइड्रोजन बारह, ठीक है। इसके बाद बात करें तो इसके पास कितने हैं, तीन और तीन छह, छह और चार दस ही हैं, ठीक है। और इसकी बात करें तो अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं, छह, तो सबसे ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं दोस्तों, सेकंड के पास है बारह, तो उसकी बारह रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनेगी ड्यू टू हाइपर कॉन्जुगेशन, ठीक है। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को क्या दे रखा है दोस्तों, ये था आपका दोस्तों पेपर सॉल्यूशन। उम्मीद है आप एनसीईआरटी को पढ़ें, एनसीईआरटी के साथ साथ CLC के मॉड्यूल्स पढ़ें, नोट्स पढ़ें, ठीक है। तो मस्त रहें, स्वस्थ रहें, पेपर देते रहें, टॉप रैंक हासिल करें। All the best, good luck दोस्तों, जय CLC.